हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड, आज की इस video में हम रिव्यू करेंगे बॉलीवुड की एक और सुपरहिट फिल्म को। दोस्तों, इस मूवी का नाम है ट्यूबलाइट और इस मूवी को 2017 में Release kya gaya tha. दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको बतला दूं कि ये फिल्म आपको यूट्यूब पे देखने को नहीं मिलता है। दोस्तों, अगर आप लोग इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बतला सकते हैं। आज की इस video में हम इस मूवी की budget and box office collection के बारे में बतलाएंगे, साथ ही इस फिल्म को कितना I am D B rating मिला हुआ है इसके बारे में भी इस video में हम बातें करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इस फिल्म के डायरेक्टर के बारे में। तो इस मूवी को कबीर खान सर ने डायरेक्ट किया था। अब बात करते हैं इस फिल्म की प्रोड्यूसर के बारे में। तो इस मूवी को प्रोड्यूस किए थे सलमान खान, कबीर खान एंड सलमा खान ने मिलकर इस फिल्म को प्रोड्यूस किए थे। अब बात करते हैं इस फिल्म के स्टार कास्ट के बारे में। तो इस फिल्म में आपको सलमान खान, सोहेल खान, ओमपुरी एंड मथीन रे टांगू नजर आए थे। उनके साथ जोजू सर सहायक भूमिकाओं में इस फिल्म में नजर आए हुए हैं। दोस्तों, इस मूवी को Release kya gaya tha 23 जून 2017 में और इस मूवी की बजट के बारे में हम बातें करें तो 100 करोड़ के बजट में इस फिल्म को बनाया गया था। साथ ही इस मूवी की Box office collection के बारे में हम बातें करें तो 211 करोड़ का इनकम इसने किया हुआ है। आज की इस video में हम इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को बताएंगे जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। ट्यूबलाइट एक 2017 की भारतीय हिंदी भाषा की यूथ ड्रामा फिल्म है जिसे कबीर खान सर ने डायरेक्ट किया है और इसकी कहानी को भी इन्होंने ही लिखा हुआ है। और इस फिल्म को प्रोड्यूस किए हैं सलमान खान, कबीर खान एंड उनके साथ जो है सलमा खान ने मिलकर इस फिल्म को प्रोड्यूस किए थे। साथ ही इस मूवी की कहानी के बारे में हम बातें कर तो उन्नीस सौ बासठ के उन्नीस सौ बासठ के भीतर की एक जो कहानी है चीन युद्ध पर आधारित मूवी है। इसमें मुख्य भूमिकाओं में सलमान खान और उनके साथ सोहेल खान, जिसमें जोजू सर और उनकी बॉलीवुड फिल्म की शुरुआत में तमिल रे टांगू भी इस फिल्म में सहायक भूमिकाओं में नजर आए हुए हैं और ओमपुरी, मोहम्मद जिशान एन अयूब सहायक भूमिकाओं में नजर आए हैं। फिल्म में शाहरुख खान एक कैमियो में दिखाई देते हैं। साथ ही जूलियस पैकरियर उनके साथ जो है प्रीतम ने फिल्म का संगीत बनाया है, जिसमें पूर्वा ने फिल्म का स्कोर बनाया और बाद में गीतों की रचना की थी। ये मूवी 2015 की अमेरिकी फिल्म यानी कि लिटिल बॉय का रूपांतरण है। फिल्म को पच्चीस जून, 25 जून 2017 को Release की गई थी।
इस फिल्म को बनाने में 100 करोड़ का बजट का खर्च हुआ था। साथ ही अनुमानित इस फिल्म ने 211 करोड़ का इनकम किया है और ये मूवी हिट साबित हुई है। साथ ही कबीर खान ने कन्नड़ फिल्म ट्यूबलाइट के निर्माताओं से उनके साथ जो है अमापति प्रार्थना की थी और साथ ही पत्र प्राप्त किया था। फिल्मांकन का पहला शेड्यूल जुलाई 2016 में हुआ था और साथ ही इस मूवी की जो शूटिंग है लद्दाख में शुरू हुआ था। साथ ही चीनी अभिनेत्री झूझू को इस भूमिका के लिए अंतिम रूप दिया गया था और उन्होंने 7 अगस्त 2016 से शूटिंग शुरू की थी। पहला शेड्यूल एक महीने तक चला था और अगस्त 2016 के मध्य में पूरा हुआ था। साथ ही इस फिल्म को ज़्यादातर नकारात्मक समीक्षा मिली है और समीक्षा के बारे में हम बातें करें तो इस फिल्म को एग्रीगेटर और वेबसाइट रोटेन टमाटोज पर फिल्म को 15 समीक्षकों के आधार पर 27 रेटिंग दी गई है और साथ ही 10 में से 5.2 की औसत रेटिंग इस फिल्म को मिला हुआ है। इस फिल्म के बारे में अनुपमा चोपड़ा ने लिखते हुए 5 में से 2.5 स्टार दिए हैं और कहा है कि मूल से ट्यूबलाइट मूवी एक यानी कि उपदेश के रूप में सिनेमा में है जो कि फिल्म को इस पार्ट और उनके साथ भावनात्मक रूप से संबंधन बनाता है। साथ ही यकीन विश्वास पर इसे जो है अच्छे इरादे से और उनके साथ जो है व्याख्यान एक मनोरंजक कथा में तब्दील कर दिया गया है और नहीं होती है। The Indian express की शुभ्रा गुप्ता ने इसे 1.5 की रेटिंग देते हुए कहा कि संदेश एकदम सही है, लेकिन जब मुख्य कार्य यानी कि अस्वस्थ नहीं होता है तो फिल्म शीर्षक की तरह ही बन जाती है। ज़्यादातर उनके साथ जो है थोड़ी देर में चमक के साथ जो है झिलमिल झिलमिलाहट पैदा होता है। और एनडीटीवी के राजा सेन ने इसे 1.5 की रेटिंग देते हुए टिप्पणी की कि बेचारा छोटा यानी कि सुपरस्टार जो कि बेहतर नहीं जानता है और फिल्म को प्रमुख व्यक्ति के कारण देखने योग्य नहीं है। दोस्तों इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं सलमान खान सर की ट्यूबलाइट मूवी को। इस मूवी को अगर आप यूट्यूब पे देखना चाहते हैं तो इस फिल्म को आप यूट्यूब पे नहीं देख सकते। इस मूवी की budget and box office collection के बारे में हम बतला रहे हैं। इस फिल्म को 100 करोड़ के बजट पे बनाया गया था। इस मूवी ने 211 करोड़ का इनकम किया हुआ है। इस फिल्म के प्रोड्यूसर है सलमान खान, उनके साथ सोहेल खान एंड साथ ही जो है सलमा खान ने मिलकर इस फिल्म को प्रोड्यूस किए हुए हैं। इस मूवी को डायरेक्ट किए हैं कबीर खान सर। आपको पता है कबीर खान सर एक बहुत बड़े राइटर एंड डायरेक्टर है। दोस्तों इस वीडियो में हम ट्यूबलाइट मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को बताएंगे जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। I hope कि आज का ये वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा होगा। फ्रेंड वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। इसी तरह की वीडियो आपको हमारे इस चैनल पे देखने को मिलता है एंड बॉलीवुड की सबसे पहले अपडेट आपको इसी चैनल पे दिखाया जाता है।
इस फिल्म के बारे में लिखते हुए तरन आदर्श ने लिखा है कि साथ ही सॉलिड स्टार पावर के साथ जो है सलमान खान उनके साथ जो है स्टनिंग ब्यूजल को, लेकिन ट्यूबलाइट बड़ी ट्यूबलाइट बड़ी ब्यूटीफुल है और उनके साथ जो है माई इन सोल ने 25 न्यूज़ के साथ जो है 17 के राजीव मंसद ने फिल्म को 5 में से 1.5 स्टार दिए और कहा कि ट्यूबलाइट अच्छी तरह से इरादे वाली एक मूवी है, लेकिन अत्यधिक जोड़ तोड़ वाली मूवी है और आपके दिल की धड़कनों को इतना नहीं खींचता है जितना कि यह आपके चेहरे पर यानी कि घूंसा मारता है और मांग करता है कि आप जो है परवाह करें। यह जो है लगभग दो घंटे और तीस मिनट में भी अधिक लंबा है और भागों में यानी कि कष्ट भागों में कष्टदायी रूप से धीमा और उनके साथ जो है उबाऊ मूवी है। साथ ही सुभाष के झा ने फिल्म को एक भ्रष्ट यानी कि आत्मा के साथ ही जो है गहरे अंतर गहरी अंतर्दृष्टि के साथ जो है एक फिल्म के रूप में वर्णित करते हुए फिल्म को 3.5 का दर्जा दिया और विश्वास यह थी कि यह और विश्वास यह थी विश्वास यह थी कि हुई आत्माओं के लिए एक यानी कि टॉनिक की तरह है और आप खुद को फिल्म और पात्रों के साथ जो है बातचीत करते हुए पाएंगे। इंडिया डॉट कॉम ने फिल्म को 3.5 का मूल्यांकन किया और कहा कि अगर आप जो है सलमान खान की प्रशंसा है यानी कि उनके प्रशंसक है, फ़ैन है तो इसे देखें, अगर आप नहीं है तो इसे भी देखें, लेकिन सलमान खान को कुछ गंभीर अभिनय करते हुए देखना चाहते हैं और बॉलीवुड बॉलीवुड लाइफ से जुड़े हुए यानी कि तुषार जोशी भी इसे जो है 3.5 की रेटिंग देते हुए लिखा है कि ट्यूबलाइट में विश्वास रखने और उनके साथ जो है अच्छे में विश्वास करने का एक यानी कि सुंदर संदेश है। फिल्म में सलमान खान का ईमानदार और हार्दिक प्रदर्शन निश्चित रूप से आपको जो है प्रभावित करेगा। टाइम्स ऑफ इंडिया की मीना अय्यर ने फिल्म का मूल्यांकन किया और 3.5 की परिवार के मूल्यों और उनके साथ जो है भाइयों के बीच जो है मजबूत बंधन के आधार पर इसकी रेटिंग दिया है। दोस्तों इस मूवी की रिव्यू रेटिंग के बारे में अभी हम बातें कर रहे थे, साथ ही इस मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में इसी वीडियो में आपको बतलाएंगे और इस मूवी की कहानी को भी इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे और इस फिल्म को कहां कहां पे शूट किया गया था इसके बारे में भी आप लोग को बतलाएंगे। तो इस वीडियो में आप अंत तक बने रहिए। फ्रेंड आप लोग को पता है मैं जिस मूवी को रिव्यू करता हूँ उस मूवी के स्टार कास्ट के बारे में आप लोग को ज़रूर बतलाता हूँ। अब बात करते हैं इस मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। इस फिल्म ने पहले दिन 20.55 करोड़ का इनकम किया, जिसे यूएसए में कन्वर्ट कर दे तो 2.7 मिलियन की कमाई की और सोलहवीं सबसे बड़ी घरेलू ओपनर ओपनर बन गई और कुल मिलाकर फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पे अच्छा प्रदर्शन किया। हालांकि इसने 10 दिनों में 10 दिनों के अंत में दुनिया भर में 200 करोड़ का इनकम किया, जो कि 27 मिलियन की कमाई की थी यूएसए डॉलर में, जिसमें एक सौ बावन करोड़ एंड 20 मिलियन भारत से ही आए थे। और फिल्म की अंतिम कमाई दुनिया भर में 211.14 करोड़ हुआ था, जो कि यूएसए में और पैसों को कन्वर्ट कर दे तो 28 मिलियन है, जिसमें भारत में एक की कमाई किया था और बाकी जो है इसके 45 करोड़ जो है बाहर यानी कि वर्ल्ड वाइड कलेक्शन जो है 45 करोड़ का इसने किया था। दोस्तों ये थे इस मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन। अब हम बातें करेंगे इस मूवी की कहानी को थोड़ा सा रिव्यू करेंगे और बतलाएंगे कि इस फिल्म की कहानी लिखते समय क्या क्या चेंजेस हुआ था और इस फिल्म के लिए सबसे पहले कौन से स्टार कास्ट को साइन किया गया था। दोस्तों ये सब कुछ जानने के लिए इस video में आप अंत तक बने रहिए। फ्रेंड अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और हमारे इस video को पसंद कर रहे हैं तो इस video को लाइक कर दे और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। I hope कि आज का video आप लोग को पसंद आ रहा होगा। video पसंद आ रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बतला सकते हैं। साथ ही इस फिल्म को tubelight मूवी को आप कितना रिव्यू रेटिंग देना चाहते हो आप नीचे मुझे कमेंट करके बतला सकते हैं। ये मूवी जो है स्वतंत्रता पूर्व भारत में लक्ष्मण सिंह बिष्ट के एक उनके साथ जो है मानसिक रूप से विकलांग बच्चा है, जिसे अपने छोटे भाई भारत जिसे अपने छोटे भाई भारत द्वारा बचावा किया जाता है, लेकिन उसके दोस्त द्वारा जो है उसे धमकाया जाता है जो कि उसे ट्यूबलाइट कहते हैं। ट्यूबलाइट का किरदार इस फिल्म में सलमान खान ने निभाया है। एक असेंबल उन्हें जो है बड़े होते हुए देखता है, उस समय को दिखाता है जब गांधी उनके स्कूल जाते हुए दिखते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्र गांधी यानी कि गांधी जी की हत्या और उनके माता-पिता की मृत्यु जो कि उन्हें बड़े होने के साथ जो है करीब भी लाती है। अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में वह जो है चीनियों ने भारत पर आक्रमण किया था, जिसके बाद भारतीय सेना ने उनके साथ जो है भर्ती शिविर स्थापित करना शुरू कर दिया था। उनके गांव से ही भारत को चुना जाता है और उनके साथ कुमाऊं साथ ही जो है रेजिमेंट आवंटित की जाती है। जैसे जैसे कि वह अपने पद पर जो है पहुंचते हैं और युद्ध की घोषणा हो जाती है और वह जो है उनके साथ भारी हमले की साथ ही जो है चपेट में आ जाता है। लक्ष्मण उनके साथ जो उत्सुकता से अपने भाई के वापस आने की प्रतीक्षा करते हैं और उनके बारे में पता लगाने के लिए एक चौकी से दूसरे स्थान पर दौड़ते हैं। वह एक जादूगर उनके साथ जो है गोगो पाशा से मिलते हैं जो कि उसे बिना छुए एक यानी कि बोतल हिलाकर एक जादू एक जादू की चाल दिखाता है। पाशा लक्ष्मण को बताता है कि रहस्य विश्वास है और वह जो है विश्वास कुछ भी कर सकता है और इससे बेखबर वह अपने यानी कि ग्रामीणों को चला ग्रामीणों को चाल दोहराने की कोशिश करता है, लेकिन असफल रहता है और गांव के एक बुजुर्ग ने बने कहते हैं और साथ ही विश्वास एक जो है पहाड़ को हिलाता है और बताता है कि लक्ष्मण अपने विश्वास को कैसे खो अपने विश्वास को कैसे खोजेगा। इसी बीच भारत के एक चोट के बाद जो है निकला जा रहा है और उसी पर जो है घात लगाकर हमला किया जाता है और उसे जो है बंदी बना लिया जाता है। वह अन्य कैदियों के साथ जो है भागने की योजना बनाता है। लक्ष्मण एक महिला लक्ष्मण एक महिला एक महिला ले लिंग और उनके साथ जो है एक लड़की गु बोन के पास में एक घर लेते हुए देखते हैं। उनकी उपस्थिति से उन्हें जो है देखते हुए वह उन्हें जो है चीनी मानते हैं और साथ ही उन्हें जो है साथ ही अधिकारियों को रिपोर्ट करने की कोशिश करते हैं। बने क्रोधित हो जाते हैं और उसे जो है गांधी के ज्ञान का पालन करने ज्ञान का पालन करने और महिला और उनके साथ जो है लड़के से मित्रता करने की सफलता देता है। कुछ प्रयासों के बाद जो है वो उनसे जो है दोस्ती करने में सफल हो जाता है और सीखता है कि चीनी नहीं बल्कि उनके साथ जो है असमिया है। इसी बीच भारत की इसी बीच भारत की भागने की योजना विफल हो जाती है और इसके साथ ही मारे जाते हैं। उसे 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 भी गोली लग जाती है और वह खुद को यानी कि हिलने और डुलने में असमर्थन पाता है और बचने की कोई उम्मीद नहीं होने के कारण वह अपने जूते को दूसरे सैनिक के साथ जो है बदल देता है और जिसने जो है उसे उसे जो है यानी कि फटकारा है और ताकि उसे जो है बचने का मौका मिल सके। हालांकि दूसरा लड़का भी मारा जाता है। दोस्तों इस video में हम इस मूवी की कहानी को रिव्यू कर रहे हैं। इस फिल्म से जुड़े कुछ ऐसे सच्ची फैक्ट को बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों हमारे इस इस चैनल पे आपको मूवी रिव्यू एंड मूवी की फैक्ट देखने को मिलता है। अगर आपको ये video पसंद आ रहा हो तो आप इस video को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। आज के इस video में हम रिव्यू करें tubelight मूवी को। इस मूवी की Box Office Collection और इस फिल्म की बजट के बारे में मैंने आपको पहले ही बतला दिया है। अगर आप लोग इस मूवी को यूट्यूब पे देखना चाहते हैं तो इस फिल्म को आप यूट्यूब पे नहीं देख सकते क्योंकि यूट्यूब पे किसी भी कंपनी ने इस फिल्म को अपलोड नहीं किया हुआ है। इस फिल्म की कहानी में लक्ष्मण को अपने भाई के कब्जे के बारे में पता चलता है और उसका दिल टूट जाता है, लेकिन लिंग उसे जो है उनके साथ जो सांत्वना देता है यानी कि सांत्वना देता है और उसके विश्वास को जो है प्रोत्साहित करता है। और लक्ष्मण का दोस्त यानी कि नारायण उसे चीनी मानकर बोन पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन लक्ष्मण उसे जो है रोक देता है। वह जो है लक्ष्मण को चीनी लोगों से मित्रता न करने की मित्रता न करने के लिए मनाने का प्रयास करते हैं या वह जो है हमेशा के लिए भारत को भारत को खो देगा। और उनके साथ जो है लिंग ने आंसू बहाते हुए उन्हें जो है बताया कि वह भी भारतीय है और जैसे ही लक्ष्मण यानी कि विश्वास में अपने विश्वास को समझने की कोशिश करता है और नारायण उन्हें एक यानी कि पहाड़ को हिलाने की चुनौती देता है। लक्ष्मण स्पष्ट रूप से सफल हो जाता है क्योंकि उनके साथ जो है भूकंप महसूस भी होता है।
युद्ध, उनके साथ जो युद्ध विराम की घोषणा के साथ ही सेना ने लाशों को वापस लाना शुरू कर दिया। वह जो है भारत के जूते के टैग के साथ जो है एक मृत शरीर पाते हैं और उसे जो है मृत घोषित कर देते हैं। लक्ष्मण दुखी है और उनके साथ जो है मानता है कि लोग उसके बारे में सही थे कि अब भारत को मार दिया गया है। जैसे ही दोस्त युद्ध के अंत का वह जो है जश्न मनाते हैं, लिंग का लिंग का खोया हुआ पिता उसके पास जो है वापस आ जाता है और लिंग और कु लक्ष्मण को साथ जो है सौतन उनके साथ जो है सत संतावना यानी कि संतवना देते हैं और क्योंकि वह जो है कलकत्ता लौटने के लिए उनके साथ जो है विदाई देते हैं। लक्ष्मण अभी भी उस पर जो है थोड़ा सा विश्वास रखते हुए उनके साथ जो है आपस में जूतों के कारण जो है लाशों की पहचान करने में गलती के बारे में सीखते हैं और उन्हें जो है खबर मिलती है कि भारत अब भी जिंदा है, लेकिन उसकी याददाश्त चली गई है। उनके साथ जो है चिकित्सा और शिविर में लक्ष्मण अपने भाई के साथ जो है फिर से जुड़ जाता है, जो कि लक्ष्मण को पहचानने में उनके साथ जो है सक्षम है और साथ ही जो संभवत और उसकी याददाश्त को उनके साथ जो है बेहाल कर रहा है। फिर इस मूवी की जो कहानी थी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। इससे ज़्यादा जानकारी आपको ये मूवी देखने पे ही मिलेगा। इस फिल्म से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। I hope कि आज का वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा होगा। फ्रेंड, वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हो। इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। साथ ही इस मूवी की budget and box office collection के बारे में भी इस वीडियो में हम आप लोग को बतला रहे हैं। इस फिल्म में आपको ईशा तलवार भी देखने को मिलती है, जो कि एक डांस के सीन में आपको दिखाई देती हैं। इनके ज़्यादा बॉलीवुड में फिल्म तो नहीं है, लेकिन इनके बारे में मैं आप लोगों को थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। सबसे पहले बात करते हैं इनकी जन्म के बारे में। तो बाईस दिसंबर सन उन्नीस सौ सतासी में इनका जन्म हुआ था ईशा तलवार का। और ईशा तलवार जो है काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दिखने वाली एक्ट्रेस है और इन्होंने कई सारे बॉलीवुड फिल्मों में काम किया है। इसके बारे में आप लोग को इस वीडियो में हम बतलाएंगे। दोस्तों, आप लोग को पता है मैं जिस मूवी को रिव्यू करता हूं उस फिल्म के स्टार कास्ट के बारे में आप लोगों को ज़रूर बतलाता हूं और साथ ही मूवी की budget and box office collection के बारे में भी आप लोगों को बतलाता हूं। इस मूवी की budget and box office collection क्या था ये मैंने आप लोगों को थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दिया है। साथ ही इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बताएंगे इस वीडियो में जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। I hope कि आज का वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा हो। तो चलिए ईशा तलवार के बारे में इस वीडियो में हम जानते हैं। ये है ईशा तलवार मैम, एक भारतीय अभिनेत्री है और साथ ही मॉडलिंग है, जो कि मुख्य रूप से मलयालम और हिंदी भाषा की फिल्मों में काम करती हैं। इसके अलावा कुछ तमिल और तेलुगु फिल्मों में भी दिखाई देती है और उसने कई सारे फिल्मों में काम किया है और कई सारे मॉडलिंग असाइनमेंट को जो है पूरा किया है। एक मॉडल के रूप में शुरुआत की थी और विभिन्न विज्ञापनों में दिखाई दी थी और बाद में दो हज़ार की बॉलीवुड बाद में 2012 की मॉलीवुड फिल्म यानी कि थत्ता थीम उनके साथ जो है मर्यादु के साथ अपनी फिल्म की शुरुआत की थी। ईशा तलवार का जन्म 22 दिसंबर सन उन्नीस सौ सतासी को हुआ था। साथ ही भारतीय फिल्म अभिनेता विनोद तलवार की बेटी है। मुंबई में जन्मी और पली बड़ी है। उन्हें उन्होंने सेंट उनके साथ जो है जेवियर्स कॉलेज में मुंबई से स्नातक की उपाधि यानी कि डिग्री हासिल की है। वह 2004 में कोरियोग्राफर की यानी कि ट्रेंस और उनके साथ जो है लुरई के साथ जो है डांस स्कूल में काम किया था। डांस स्कूल में इन्होंने शामिल हुई थी। साथ ही जहां उन्हें जो है बैले उनके साथ जो है बैले चेंज हिप हॉप और उनके साथ जो है सालसा जैसे विभिन्न नृत्य रूपों को सीखा था और डांस स्टूडियो में एक एक जो है यानी कि ट्यूटर बन गई थी। एक ट्यूटर बन गई थी। उन्होंने कहा कि उनके कोरियोग्राफर यानी कि टेरेंस लुइस के एक व्यक्ति थे जिन्होंने मुझे पूरी तरह से बदल दिया। साथ ही तलवार ने एक मॉडल के रूप में काम किया था और पिज्जा हट उनके साथ जो है बीबीएल कोरियो उनके साथ जो है फेयरनेस क्रीम का स्किन और साथ ही जो है क्लिनिक क्लिनिक यानी कि ड्यूलक्स पेंटेस और साथ ही जो है घातरी और कई सारे शैम्पू के ब्रांडों का एम्बेसडर भी रही थी। 40 से अधिक विज्ञापनों में दिखाई दिए थे। इसके अलावा यानी कि जस्ट उनके साथ जो है डांस और साथ ही जो है प्रतियोगिता के लिए जो है ऋतिक रोशन के साथ जो है एक संगीत वीडियो भी वह जो है कहती है कि उन्होंने अपनी पहली फिल्म की तैयारी में दो साल बिताए थे। हालांकि उन्होंने 2000 की 2000 की दशक की बॉलीवुड फिल्म हमारा दिल आपके पास है में एक बाल अभिनेत्री के रूप में काम किया था। उनकी पूर्ण उनके साथ जो है लंबाई वाली फिल्म की शुरुआत जो है मलयालम फिल्म साथ ही जो है थत्ता थीन और मर या तो फिल्म के साथ हुई थी, जिसके लिए उन्होंने चार महीने की आवाज़ प्रशिक्षण का प्रशिक्षण कक्षा ली थी। भाषा सीखने के लिए एक कोर्स किया था और साथ ही जो है गिटार बजाना भी सीखा था। जिस फिल्म में उन्होंने एक हिंदू लड़के के प्यार में पड़ने वाली मुस्लिम लड़की आयशा की भूमिका निभाई थी, एक ब्लॉकबस्टर बन गई और रेडिफ डॉट कॉम द्वारा उनकी 2012 की शीर्ष पाँच मलयालम फिल्मों की सूची में सूचीबद्ध की गई थी। इस फिल्म की आलोचकों ने नोट किया कि वह सुंदर लग रही थी, लेकिन फिल्म में करने के लिए कुछ खास नहीं था। बाद में एक साक्षात्कार में उसने कहा कि आयशा की भूमिका ने उसे जो है काफ़ी पहचान दिलाई थी और वह फिल्म से ही अपने लड़की की बगल की छवि से वह जो है वास्तव में खुशी थी। और साथ ही जो है बी उन्हीं यानी कि उन्नी कृष्णा की उनकी दूसरी film I love you I love me में जो है उन्होंने आसिफ अली और उनके साथ जो है उन्नी मुकुंदन के साथ जो है मुख्य भूमिकाएं निभाई थी। उन्होंने कहा कि फिल्म यानी कि समानता में उनके चरित्र में भूरे रंग के रंग थे और साथ ही ईशा तलवार को वर्ष 2015 की मलयालम फिल्म उगोग में सबसे वांछनीय महिलाओं के रूप में नामित किया गया था।
वांछनीयता के विषय पर जो है उन्होंने कहा कि यह किसी के यानी कि व्यक्तिगत के बारे में नहीं है, न कि अच्छे दिखने के बारे में है। यह पूछे जाने पर कि उनके अनुसार सबसे वांछनीय पुरुष कौन है, उसने कहा कि वह जो है पृथ्वीराज सुकुमारन को सबसे वांछनीय उनके साथ जो व्यक्ति के रूप में देखती है। इसे जो है जोड़ते हुए उसने यह भी कहा कि उसके पास एक यानी कि असाधारण आकर्षण और करिश्मा, उनके साथ जो करिश्मा है, उन्होंने रिपोर्ट चैनल के साक्षात्कार में यह भी कहा कि मोहनलाल उनके जो है पसंदीदा अभिनेता है। दोस्तों इस video में हम रिव्यू कर रहे हैं इस मूवी को, ट्यूबलाइट फिल्म को, जो कि सलमान खान ने इस फिल्म में अभिनय किया है। और इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों अगर आप सलमान खान के फ़ैन हैं और इनकी फिल्मों को देखना पसंद करते हैं तो इस video में आप अंत तक बने रहिए। अभी हम बातें करें ईशा तलवार के बारे में, जिन्होंने इस फिल्म में अभिनय किया है। ईशा तलवार ने 2013 में उनकी दो रिलीज हुई थी मूवी। उनकी तेलुगु की पहली फिल्म जो है गुंडे जारी और साथ ही जो है गैल लथी येंद मूवी थे, जो कि एक सता एक जो है सचा एक जो है सकारात्मक प्रतिक्रिया के लिए ये फिल्म खुली थी। उनको एक सकारात्मक प्रतिक्रिया के लिए ये फिल्म खुला था। और उनकी तमिल शुरुआत थिल्लू थिल्लू मूवी थी, थिल्लू मिल्लू उसी यानी कि शीर्षक वाली उन्नीस सौ उन्नीस सौ इकहत्तर की तमिल कॉमेडी फिल्म की रीमेक मूवी थी। एक व्यावसायिक सफलता मूवी थी। 2014 में वह मलयालम फिल्मों उनके साथ जो है बलाय क्लासिक मूवी में काम किया था। साथ ही उत्सव, साथ ही जो है समिति गार्से ओन कृति और साथ जो है अंजलि मेनन के बेंगलोर डेंज में जो है देखी गई थी। और साथ ही उन्होंने सिद्दीकी की उनके साथ जो है भास्कर the rascal में विस्तारित केमियो की भूमिका के लिए इन्हें जो है शूट की गई थी। वह अपनी भूमिका को दोहराते हुए साथ ही जो है थताथीन और साथ ही जो है मरयाथू में तमिल रीमेक की भी उनके साथ जो है शूटिंग कर रही है। वह जो है सलमान खान के साथ हिंदी फिल्म ट्यूबलाइट में माया के रूप में भी दिखाई दी। उन्होंने सैफ अली खान के साथ भी काम किया है। ट्यूबलाइट फिल्म को डायरेक्ट किया है कबीर खान सर ने और इस फिल्म को प्रोड्यूस भी कबीर खान सर ने ही किया है। तो इनके रियल लाइफ के बारे में अब हम जानते हैं। कबीर खान सर एक भारतीय फिल्म निर्देशक है, पटकथा लेखक और साथ ही जो है छायाकार है। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत जो है साथ ही डॉक्यूमेंट्री फिल्मों के डॉक्यूमेंट्री फिल्मों में काम करके किया था और फिर 2006 में काबुल इनके साथ जो है एक्सप्रेस के साथ जो है फीचर फिल्म निर्देशक की शुरुआत की थी, जिसके बाद न्यूयॉर्क में 2009 एक था टाइगर फिल्म 2012 में इन्होंने इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। बजरंगी भाईजान 2015 में और फैटम फिल्म 2015 में और ट्यूबलाइट मूवी 2017 में इन सभी फिल्मों को इन्होंने ही डायरेक्ट किया है। सलमान खान का जन्म यानी कि राशि उनके साथ जो है राशिदुद्दीन खान का एक मुस्लिम उर्दू भाषा एक मुस्लिम उर्दू भाषी पिता और उनके साथ जो है लीला नारायण राव के एक हिंदू तेलुगु भाषी माँ से हुआ था।
साथ ही इनका जो इनके साथ जो है रशीदुद्दीन जो कि उत्तर प्रदेश के साथ ही फरू उनके साथ जो है फर्रुखाबाद जिले के कैम उनके साथ जो है कैम कैमगंज के रहने वाले पठान थे। उनके साथ जो है डॉक्टर जाकिर हुसैन और भारत के राष्ट्रपति उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर के भीतर उन्नीस सौ उनहत्तर के भतीजे थे और उनके साथ जो है एक एक जो है कम्युनिस्ट और राजनेता थे, जिन्हें जो है इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी ने जिन्हें इंदिरा गांधी ने राज्यसभा के साथ जो है यानी कि मनो मनोनीत सदस्य के रूप में संपादित किया था। 1970 के दशक की शुरुआत में वह जो है अपेक्षाकृत कम उम्र के वह जो है राजनीतिक विज्ञान के प्रोसुफ उन प्रो प्रोफेसर भी थे और 1970 के दशक की शुरुआत में वह जो है जवाहरलाल नेहरू और विश्वविद्यालय के संस्थापक यानी कि प्रोफेसर में से एक बन गए थे। उनकी बहन अनुषे टशन और साथ ही जो धूम थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक और फिल्म निर्माता विजय कृष्णा आचार्य की पत्नी है। साथ ही कबीर खान ने दिल्ली और साथ ही जो विश्वविद्यालय के किरोडीमल उनके साथ जो है कॉलेज के साथ साथ जो है दिल्ली में जामिया जामिया और साथ ही जो मिलिया इस्लामिया में पढ़ाई की है। उन्होंने टेलीविज़न और साथ ही जो होस्ट और अभिनेत्री मिनी माथुर से शादी की है, जिनसे जो है उनके दो बच्चे हैं और साथ ही विवान और उनके साथ जो है सायरा। शुरुआती दिनों में उन्होंने सईद नकली सईद नकवी और जैसे जो है प्रमुख पत्रकार के साथ जो है काम किया है। एक पूर्ण एक जो है पूर्णकालिक फिल्म जो है निर्माता बनने से पहले उन्होंने सईद नकवी के साथ जो है एक कैमरामैन और साथ ही निर्देशक के रूप में काम किया है और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों के कारण जो है उनके लिए दुनिया भर में यात्रा की है। फ्रेंड, इस वीडियो में हम रिव्यू करें कबीर खान की रियल लाइफ के बारे में, जिन्होंने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है ट्यूबलाइट मूवी को। कबीर खान अपने करियर की शुरुआत 25 साल की उम्र में यानी कि गौतम घोषा गौतम घोष द्वारा निर्देशित उनके साथ जो है डिस्कवरी चैनल की डॉक्यूमेंट्री फिल्म बियंदा से की थी। साथ ही बियंदा हिमालय में उन्नीस सौ छियानवे के लिए एक छायाकार के रूप में की गई थी। इसके बाद उन्होंने सुभाष चंद्र बोस की इंडियन इंडियन नेशनल उनके साथ आर्मी पर आधारित डॉक्यूमेंट द साथ ही जो है फॉरगॉट आर्मी उन्नीस सौ निन्यानवे के साथ अपना निर्देशन शुरू किया था। इसके बाद उन्होंने मुख्य धारा के सिनेमा पर अपना ध्यान केंद्रित करने से पहले दो और उनके साथ जो है वृत्त चित्रों का निर्देशन किया था। सलमान कबीर खान ने यशराज फिल्म के उनके साथ जो है समर्थित काबुल एक्सप्रेस के माध्यम से शुरुआत की थी, जिसने जो है उन्हें चौवनवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार में एक निर्देशक की सर्वश्रेष्ठ पहली फिल्म के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार प्राप्त किया था। <clears throat> और इसके बाद उन्होंने यश राज फिल्म के साथ जो है दो और फिल्मों का निर्देशन किया था। साथ ही अर्थात न्यूयॉर्क और एक था टाइगर फिल्म, जबकि काबुल एक्सप्रेस और औसत के और औसत से कम प्रदर्शन करने वाली मूवी थी। और न्यूयॉर्क और एक था टाइगर फिल्म दोनों ने उसे जो है मुख्य धारा की सफलता सफलता तक जो है पहुंचाया था। यश राज फिल्म यश राज फिल्म्स के साथ जो है अपनी थ्री फिल्मों की डील यानी कि समाप्त होने के बाद सलमान कबीर खान ने अपनी खुद की प्रोडक्शन कंपनी की स्थापना की और उनके साथ जो है बजरंगी भाईजान के साथ जो है मुख्य धारा की पटकथा लेखन में कदम रखा था, जो कि उनकी अब तक की सबसे सफल फिल्म है और विश्व स्तर पर जो है तीसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म रही है। इस फिल्म ने तिरसठवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कारों में संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ यानी लोकप्रिय फिल्म के लिए राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार प्राप्त किया है। बजरंगी भाईजान की सफलता के बाद उनके साथ जो है उद्धरण वांछित उन्होंने कैटरीना कैफ और सैफ अली खान को जो है यानी कि फैंटम में निर्देशक निर्देशित किया था, जो कि 26 को 11 के हमले पर जो है आधारित एक ऑल आउट एक्शन मूवी था। कबीर खान ने फिर से सलमान खान के साथ ट्यूबलाइट पर सहयोग किया, जो 2015 की अमेरिकी फिल्म लिटिल बॉय की आधिकारिक रीमेक मूवी थी, जो उन्नीस सौ बासठ के चीन भारतीय युद्ध की पृष्ठभूमि पर आधारित मूवी है। और जून 2017 में दुनिया भर में रिलीज के उनके साथ जो है चीनी अभिनेत्री जूजू की शुरुआत हुई थी। मूल की तरह ही फिल्म को नकारात्मक समीक्षा मिली, लेकिन सलमान खान के प्रदर्शन और निर्देशक के कारण इसे जो है थोड़ा इसे जो है यानी कि थोड़ा उससे थोड़ा बेहतर मिला। बाद में 2019 में उनकी पहली वेब वेब श्रृंखला द उनके साथ जो है फॉरगटन आर्मी और साथ ही आज़ादी के लिए सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंदी फौज पर जो है आधारित फाइव यानी एपिसोड मूल अमेजन प्राइम वीडियो पर रिलीज हुई थी। श्रृंखला का आधार उनके उन्नीस सौ निन्यानवे के इसी नाम के साथ ही वृत्तचित्र से अलग है। साथ ही कबीर खान अगली बार उन्नीस सौ तिरासी की क्रिकेट विश्व कप में भारत की ऐतिहासिक जीत पर आधारित फिल्म 83 के 83 रिलीज होने का इंतजार कर रहे हैं, जिसमें रणवीर सिंह भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कपिल देव की भूमिका निभाएंगे। उनकी अगली फिल्म द साथी जो है जुकीफर एक यानी चीन भारतीय प्रोडक्शन है। यह एक यात्रा संबंधी ड्रामा फिल्म है जिसकी शूटिंग जो है चीनी भारत चीनी जो है शहर में उनके साथ जो चेंगदू और साथ ही जो है आसपास के क्षेत्र में की जा रही है। फिल्म का अनुमानित बजट जो है 25 मिलियन था, एक सौ छिहत्तर करोड़ है और इसमें जो है एक प्रमुख भारतीय अभिनेता और एक प्रमुख चीनी अभिनेत्री का अभिनय किया जाएगा। इस फिल्म में आपको सलमान खान उनके साथ सोहेल खान भी नजर आएंगे सहायक भूमिकाओं में। दोस्तों इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं इस मूवी को और इस फिल्म से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। चलिए अब यहाँ से हम सलमान खान की रियल लाइफ के बारे में हम जानेंगे, बतलाएंगे कि सलमान खान सर अब तक जो है कितने फिल्मों में काम कर चुके हैं और इनका कौन सा मूवी हिट हुआ है और कौन सा फिल्म फ्लॉप हुआ है। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं।
ये है सलमान खान। इनके पिता एक पटकथा लेखक है। सलीम खान के बेटे सबसे बड़े बेटे हैं। सलमान खान ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत बीबी हो तो ऐसी फिल्म से किया था। 1988 में सहायक भूमिका के साथ की, जिसके बाद जो है मैंने प्यार किया में एक अहम भूमिका निभाई थी। 1989 में एक प्रमुख भूमिका के एक प्रमुख भूमिका निभाई और सलमान खान ने बॉलीवुड में 1990 के दशक में रोमांटिक ड्रामा हम आपके हैं कौन फिल्म में काम किया था। हम आपके हम आपके हैं कौन सहित कई मूवी जो है प्रस्तुतियों में भूमिकाएं जारी रखी थी और उन्नीस सौ चौरानवे में एक्शन कॉमेडी अंदाज अपना अपना फिल्म में अभिनय किया था। मूवी को उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज किया गया था। Action thriller Karan Arjun movie उन्नीस सौ पंचानवे में रिलीज किया गया था। कॉमेडी बेबी नंबर वन उन्नीस सौ निन्यानवे में रिलीज किया गया था और साथ ही पारिवारिक ड्रामा मूवी हम हम साथ साथ हैं में उन्नीस सौ निन्यानवे में इनको देखा गया था। सन 2000 के दशक में गिरावट की सामना करना पड़ा था सलमान खान को और एक यानी कि संक्षिप्त अवधि के बाद सलमान खान ने 2010 में दबंग मूवी, 2010 में रेडी फिल्म और 2011 में एक था टाइगर फिल्म का निर्माण किया। 2012 में किक फिल्म को निर्माण किया था और 2014 में उनके साथ जो है सुल्तान जैसी सफल एक्शन फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाकर यानी कि अधिक यानी कि स्टारडम हासिल कर लिया था। 2016 और उनके साथ जो है टाइगर जिंदा है मूवी 2017 में इन्होंने अभिनय किया है। साथ ही अपने अभिनय करियर के अलावा सलमान खान एक टेलीविज़न प्रस्तुत करता है जो कि अपनी चैरिटी उनके साथ जो है बीइंग ह्यूमन उनके साथ फाउंडेशन के माध्यम से मानवीय कारणों मानवीय कारणों को बढ़ावा देते हैं। सलमान खान ऑफ स्क्रीन यानी जीवन विवादों और साथ ही कानूनी परेशानियों से भरे हुए हैं। 2015 में उन्हें जो है लापरवाही से गाड़ी चलाने के मामले में गैर इरादतन हत्या का दोषी ठहराया गया था, जिसमें उन्होंने अपनी कार से पांच लोगों को कुचल दिया था, जिसमें एक की मौत हो गई थी, लेकिन साथ ही अपील पर जो है उनकी सज़ा को रद्द कर दिया गया था। साथ ही अप्रैल 2018 को सलमान खान को एक काला हिरन उनके साथ जो है शिकार मामले में दोषी ठहराया गया था और पाँच साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। वह फिलहाल जो है जमानत पर बाहर है, जबकि एक अपील पर सुनवाई अभी भी चल रही है। केस चलने के बावजूद भी सलमान खान ने उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2020 तक जो है वर्ष की सबसे अधिक कमाई करने वाली 10 यानी फिल्मों में अभिनय किया है, जो कि हिंदी सिनेमा के इतिहास के किसी भी अभिनेता के लिए सबसे अधिक है। साथ ही सलमान खान भाइयों के साथ जो है अरबाज खान, उनके साथ जो है बाएं और सोहेल खान दाएं के तरह रहते हैं, यानी कि दाएं और बाएं हाथ के तरह इनका दो, दोनों भाई जो है साथ रहते हैं। सलमान खान पटकथा लेखक सलीम खान और उनकी पहली पत्नी साथ ही जो है सुशीला चरक के सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने बाद में सलमान खान नाम अपनाया था और 27 दिसंबर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पैंसठ को एक हिंदू माँ और एक मुस्लिम पिता के घर पैदा हुए थे। सलमान खान का पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ है और उनके दादा दादी साथ ही जो है अला कोजई साथ ही जो है पश्तून थे और अफगानिस्तान से आए थे।
जो कि 2700 के दशक में मध्य के उनके साथ जो है इंदौर और राज्य इंदौर, साथ ही जो है रेजिडेंसी अब यानी कि मध्य प्रदेश में पड़ती है, ब्रिटिश भारत में आकर बस गए थे। हालांकि उनके साथ जो है जसीम खान ने अभिनेता की अपनी जीवनी अपनी जीवनी में कहा है कि उनके पूर्वज यानी कि ब्रिटिश भारत वर्तमान खैबर और साथ ही जो है पख्तूनख्वा पाकिस्तान के उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत की है। साथ ही साथ ही जो है इस बार घाटी में वह जो है मल वह जो है मलकंद में यूसुफ जई और साथ ही जो पश्तूनों की अकू जई में उप उनके साथ जो है जनजाति के थे और उनके दादा अब्दुल राशिद खान एक यानी कि इंदौर राज्य के उप उनके साथ जो है महा महानिरीक्षक थे और जिन्हें जो है जिन्हें जो है होलकर काल के दिलेर और जंग यानी कि जंग जो है पुरस्कार के सम, उनके साथ जो है सम्मानित किया गया था। सलमान खान की मां एक गृहिणी है और जिनके पिता यानी कि बलदेव सिंह चरक उनके साथ जो है एक उनके साथ जो है डोगरा राजपूत है। जम्मू और कश्मीर के जम्मू से आते हैं और जिनकी मराठी माँ महाराष्ट्र से आती है। सलमान खान की हिंदी और अंग्रेजी के अलावा मराठी भी बोल सकते हैं और उनके दो भाई है अरबाज खान और सोहेल खान और दो बहनें उनके साथ जो है अलबीरा खान और अग्निहोत्री से इनकी बहन की शादी हुई है। दोस्तों इस video में हम रिव्यू कर रहे हैं सलमान खान की रियल लाइफ को और इस इनकी इन्होंने अब तक जो है कितने फिल्मों में अभिनय किया है, इन सब चीज़ों का रिव्यू आपको इसी video में हम देंगे। तो अगर आप इस video पे नए हैं और इस चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। I hope कि आज का video आप लोग को पसंद आ रहा होगा। Video पसंद आ रहा है तो आप इस video को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। सलमान खान ने अपनी अभिनय की शुरुआत 1988 की फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जिसमें उन्होंने एक सहायक भूमिका निभाई थी। उन्होंने सूरज आर बड़जात्या के रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा मैंने प्यार किया फिल्म 1989 में प्रमुख भूमिका निभाई, जो कि उस समय सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्मों में से एक बन गई थी। इसने जो है उन्हें उसी यानी समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष पदार्पण के लिए नामांकन के साथ जो है फिल्म फेयर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अपना पहला नामांकन अर्जित किया था। बाद वाले को उनके साथ जो है बड़जात्या के बड़जात्या को सम्मानित किया गया था। मैंने प्यार किया को अंग्रेजी में वो जो है यानी कि वहेन लव कॉल्स कहा जाता है और स्पेनिश में यानी कि आमो और उनके साथ जो है तेलुगु में प्रेमा पबुरालू के रूप में ड्रॉप किया गया था और इसको जो है कई सारे कंट्री में रिलीज किया गया था। 1990 में सलमान खान की अभिनीत एक फिल्म रिलीज हुई थी, बागी बागी मूवी का नाम था और एक यानी कि रिबेल फॉर लव यानी कि बॉक्स ऑफिस पे सफल रही थी।
साथ ही इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन मामूली सफल फिल्मों तीन मामूली सफल फिल्में रही थी, पत्थर के फूल और सनम बेवफा और साथ ही कुर्बान मूवी। उसी वर्ष सलमान खान ने संजय दत्त और माधुरी दीक्षित के साथ रोमांटिक ड्रामा साजन में सह कलाकार के रूप में काम किया था। 2007 में विश्व एड्स यानी कि दिवस के एक यानी कि कार्यक्रम में सैफ अली खान के साथ सलमान खान उनके साथ जो है दाए और उन्नीस सौ चौरानवे में सलमान खान राजकुमार संतोषी के साथ जो है अंदाज अपना अपना फिल्म में काम किया था। अंदाज अपना अपना फिल्म में आमिर खान के साथ जो है सह कलाकार दिखाई दिए थे। रिलीज के समय फिल्म बॉक्स ऑफिस पे अगली बार सलमान खान सर ने आमिर खान सर के साथ जो है काम किया। इस फिल्म का नाम था अंदाज अपना अपना और इनके साथ जो है अभिनय किया था। ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे असफल रही थी। साथ ही इसके बाद जो है इन्होंने कई सारे फिल्मों में अभिनय किया। इसके बारे में इस वीडियो में हम आप लोग को इसी वीडियो में बतलाएंगे। अंदाज अपना अपना मूवी जो है उतनी सफल नहीं रही और उसमें जो है फिल्म फेयर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अपना पहला नामांकन अर्जित किया था। बाद वालों के यानी कि बड़जात्या के साथ जो है सम्मानित किया गया था। और साथ ही उन्नीस सौ नब्बे में सलमान खान ने कई सारी फिल्मों में काम किया था और इनमें से कई सारे मूवी जो है असफल रही थी, जिसमें पत्थर के फूल और उनके साथ जो है कई सारे मूवी शामिल थे। उसके बाद जो है सन 2007 में विश्व एड्स दिवस के एक कार्यक्रम में सैफ अली खान के साथ जो है इन्होंने काम किया था। सन उन्नीस सौ चौरानवे में सलमान खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना में आमिर खान के साथ काम किया था। ये मूवी असफल रही थी। पिछले कुछ वर्षों में इसने जो है पंथ का दर्जा हासिल कर लिया है। बाद में वर्ष में उन्होंने यानी कि निर्देशक सूरज बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहयोग किया। सह कलाकार उनके साथ जो है माधुरी दीक्षित। उन्नीस सौ पंचानवे के पुरस्कार सत्र के दौरान फिल्म ने जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए थ्री फिल्म फेयर पुरस्कार जीते। इसने वर्ष की सबसे लोकप्रियता फिल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। दुनिया भर में 1.30 बिलियन 35 बिलियन से अधिक की कमाई की। यूएसए में कन्वर्ट कर दे तो 18 मिलियन से अधिक की कमाई किया था। यह फिल्म वर्ष की सबसे सबसे बड़ी बॉलीवुड की हिट बन गई और बॉक्स ऑफिस पर बॉक्स ऑफिस इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी है और ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। साथ ही 2006 में बॉक्स ऑफिस इंडिया के अनुसार यह फिल्म अब तक की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन की करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ अभिनय किया था। दोनों ने भाइयों की भूमिका निभाई जो कि पारिवारिक शत्रुओं द्वारा मारे जाने पर जो है बाद में पुनर्जन्म लेते हैं। करण के रूप में उनके उनकी भूमिका ने उन्हें जो है उन्नीस सौ पंचानवे के फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार के लिए नामांकित किया था और ये मूवी भी ब्लॉकबस्टर रही थी और सुपरहिट ये फिल्म जो है सुपरहिट जो है कमाई किए थे।
इसी तरह सलमान खान ने अपने करियर में कई सारे फिल्मों में काम किया है। इस video में हम आपको रिव्यू करके बतलाएंगे। अभी हम बातें कर रहे हैं सलमान खान की रियल लाइफ के बारे में और इनकी मूवी tubelight फिल्म को रिव्यू कर रहे हैं जिसे 2017 के दौरान में Release kya gaya tha. दोस्तों अगर आप सलमान खान सर के फ़ैन हैं, इनके फिल्मों को देखना पसंद करते हैं तो इस video को लाइक कर दीजिए। उन्नीस सौ चौरानवे में सलमान खान ने संजय लीला भंसाली के साथ निर्देशन में बनी पहली फिल्म खामोशी the musical में अभिनय किया। वह भी दिखाई दिए थे और राज कंवर के एक्शन ने जीत को हिट कर दिया था। उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो Release हुई थी मूवी जुड़वा और औजार फिल्म। पहली डेविड धवन द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी मूवी थी जिसमें उन्होंने जन्म के समय अलग हुए थे जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई थी। सलमान खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पांच अलग अलग फिल्मों में काम किया था। उनकी पहली release romantic comedy film Pyaar Kiya Toh Darna Kya थी, जिसे जो है काजोल के साथ Release की गई थी, जो कि उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफलताओं में से एक थी। इसके बाद मध्य रूप से इसके बाद मध्यम रूप से सफल नाटक जब प्यार किसी से होता है फिल्म आया, जिसमें जो है सलमान खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिसे जो अपने बेटे होने का दावा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है। फिल्म में सलमान खान के प्रदर्शन ने अनुकूल आलोचनात्मक समीक्षा अर्जित की थी। उन्होंने करण जौहर के निर्देशन में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है में एक वास्तविक कैमियो भी किया था, जिसके लिए उन्हें जो है सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के श्रेणी में तहत जो है दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार अर्जित किया गया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में सलमान खान ने तीन फिल्मों में अभिनय किया। हम साथ साथ हैं, उनके साथ जो है बी स्टैंड और साथ ही जो है यूनाइटेड बीवी नंबर वन मूवी में इन्होंने काम किया और हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय अजय देवगन के साथ, जिसने उन्हें फिल्म फेयर में एक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नामांकन दिलाया था और पुरस्कार इन्होंने जीता था। फिल्म में उनके प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई थी, जिसमें रेडिफ की शामिल यानी कि टेलीकॉम ने कहा कि सलमान खान प्यारे हैं, वह नाटकीय दृश्यों में उनके साथ जो है हैम करते हैं, लेकिन कॉमेडी और उन यानी कि रोमांटिक दृश्यों को करने में बहुत यानी कि सहज दिखते हैं। साथ ही सन 2000 के दशक में सलमान खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए थे, जिसने जो है उनके साथ जो है सरोगेट बच्चे के जन्म के मुद्दे को संबोधित किया था। इसने इसमें जो है सलमान खान ने एक अमीर उद्योगपति की भूमिका निभाई थी, जो अपनी पत्नी के बांझ होने के बाद भी एक सरोगेट मां को काम पर रखता है। साथ ही रेडिट की सुकन्या वर्मा ने लिखा है कि फिल्म में एक बेतुकी कहानी थी, लेकिन साथ ही कलाकारों का सहज जो है प्रदर्शन भी था, जिससे इसके अन्य दोषों को कम करने में मदद मिली थी। 2000 के दशक 2002 के दशक में उन्होंने हम तुम्हारे हैं सनम में अभिनय किया। तेरे नाम के लिए 2003 में तरण आदर्श ने उनके बारे में कहा कि सलमान खान एक ऐसी भूमिका में असाधारण है जो कि उन्होंने टी के लिए यानी कि फिट बैठता है और वह उन दृश्यों में आग लगाते हैं जो बेचैनी के मांग करते हैं, लेकिन कठिन लेकिन कठिन बाहरी के नीचे जो है एक कमज़ोर व्यक्ति होता है और यह पहलू यानी कि अंदर होता है। विशेष रूप से बाद के अरीलों में उनके साथ जो है सामने आता है और उनके उनके साथ जो है भावनात्मक विस्फोट शानदार है। निर्देशक यानी कि सतीश कौशिक ने फिल्म में सलमान खान के काम को जो है मजबूत मानते हुए कहा कि सलमान खान ने फिल्म में शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने एक गहन उनके साथ जो है परंपरागत प्रदर्शन किया है, जो कि मेरा मानना है कि यह सलमान खान के करियर का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। उन्होंने मुझसे शादी करोगी में दो हज़ार मुझसे शादी करोगी फिल्म में 2004 में और नो एंट्री फिल्म 2005 जैसी कॉमेडी के साथ जो है अपना करियर रखा था और बेहतर यानी कि सूत्र की आवश्यकता किया था। ये दोनों फिल्में हिट हो चुके थे और इन फिल्मों से सलमान खान को काफ़ी ज़्यादा सफल भी हासिल हुई थी, सफलता हासिल हुई थी। अब हम बात करते हैं सलमान खान की रियल लाइफ की, यानी कि 2007 के बाद इन्होंने कितने फिल्मों में काम किए थे। एक तो आप लोग को पता है सन 2000 के बाद इनके करियर में बहुत सारा गिरावट देखा गया था, यानी कि इनको कहा जाता है कि 2010 के बाद वांटेड मूवी के बाद जो है इन्होंने अपने करियर में उछाल मारा और काफ़ी सफलता इन्होंने अर्जित किया था। अब सलमान खान ने 2007 की शुरुआत कलाकारों की टुकड़ी वाली फिल्म सलमान सलमान खान ने सलामे इश्क के सलामे इश्क से जो कि इस इश्क से की थी, इश्क से की थी। वह बॉलीवुड फिल्म उनके साथ जो है Marigold and adventure in India में अमेरिकी अभिनेत्री अली यानी कि लाटौर के साथ जो है दिखाई दिए थे। फिल्म ने एक भारतीय पुरुष और एक अमेरिकी महिला की प्रेम कहानी को बताया। सलमान खान ने 2009 के दौरान उनके साथ जो है शो टेन का यानी कि शो टेन का अदम के दूसरे सीजन की मेजबानी की। साथ ही बिंज एशिया यूके की 2008 की एक रिपोर्ट के अनुसार शो ने जो है यानी सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविज़न के लिए जो है भारतीय टेलीविज़न रेटिंग में अपना तीसरा स्थान हासिल करने के लिए स्पॉट स्पॉट यानी कि लक्ष्य रेटिंग अंक उनके साथ जो है टीआरपी अर्जित किए थे। 2009 वर्तमान व्यावसायिक सफलता हासिल करे। वह कोरियोग्राफर से निर्देशक बने। प्रभु देवा द्वारा निर्देशित वांटेड फिल्म में दिखाई दिए। फिल्म को मिले जुले रिव्यू मिले। बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने इसे जो है फाइव में से फोर स्टार की रेटिंग दी थी। साथ ही सलमान खान की ये स्टार पावर स्टार पावर पर सवारी चाहता है, वह जो है शहर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री नहीं हो सकता है और साथ ही लेकिन वांटेड जैसी फिल्म में एक भूमिका में जो कि उनके व्यक्तित्व के विस्तार की तरह जो है लगता है। आप किसी और के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं कि वह जो है इसी भूमिका को यानी कि फलता फूलता है। रेडिफ के राजा सेन ने 2.5 की रेटिंग दी थी और कहा कि लेखन और उनके साथ जो है शो किया और उनके साथ जो है बकवास दोनों है।
जबकि गाने उनके साथ जो सादे घृणित है और सलमान खान भले ही मज़े कर रहे हो, लेकिन वांटेड जैसी फिल्म इस बात को यानी कि रेखान उनके साथ जो है रेखांकित करती है कि बॉलीवुड को युवा प्रमुख यानी कि पुरुषों की एक नस्ल की कितनी जो है बुरी तरह से ज़रूरत है और उनके साथ जो है मौजूदा लोगों को कैसे फिट होने वाली भूमिकाओं की आवश्यकता होती है। वह उस वर्ष दो अन्य फिल्मों में और उनके साथ जो है मिसेस खन्ना और लंदन यानी कि ड्रीम्स में जो है दिखाई दिए थे। 2010 में सलमान खान की पहली रिलीज अनिल शर्मा की फिल्म वीर थी और अपनी अगली फिल्म जो है दबंग में सलमान खान ने फिल्म में जो है हास्य प्रभाव वाले एक निडर पुलिस वाले की भूमिका निभाई थी। इकोनॉमिक टाइम्स ने फिल्म को बेवकूफ़ और साजिद उनके साथ जो है साजिश और विश्वा विश्वसनीय के मामले में पूर्ण उनके साथ जो है संगीत होने के बावजूद अपनी व्यावसायिक सफलता हासिल किए थे। सलमान खान ने उल्लेख्य बताया कि टाइम्स ने उद्योग को भी नोट किया और साथ ही विशेषज्ञों ने फिल्म की लोकप्रियता को सलमान खान की उपस्थिति के लिए जिम्मेदार ठहराया था। उन्होंने कहा कि वह सलमान खान के स्टार करिश्मा स्टार करिश्मे को इसके उनके साथ जो आकर्षण का श्रेय देते हैं। साथ ही चुलबुल पांडे की अति यानी कि शीर्षक अभिव्यक्ति को उनके साथ जो है बेलगाम उत्साह और साथ ही जोश के साथ जो है करने में कामयाब रहे हैं। फ्रेंड, इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं सलमान खान की फिल्म ट्यूबलाइट को। इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम इस मूवी से जुड़े काफ़ी रोमांटिक फैक्ट को बता रहे हैं। सो फ्रेंड, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Tubelight movie को 2017 में Release kya gaya tha और इस मूवी से जुड़े इस मूवी की Box office Collection और इस मूवी के फैक्ट को इस वीडियो में हम बतला रहे हैं। फ्रेंड, ये फिल्म आपको यूट्यूब पे फ़िलहाल देखने को नहीं मिलता है। दोस्तों, मैंने आपको बतला दिया है कि ये मूवी यूट्यूब पे देखने को नहीं मिलता है। अगर आपको ये रिव्यू पसंद आ रहा हो तो आप इस वीडियो में रुक सकते हो, वरना इस वीडियो को स्किप करके आप आगे भी बढ़ सकते हैं। सलमान खान ने अपनी अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी की फिल्म बीवी हो तो ऐसी फिल्म के साथ इन्होंने किया था। इसके बाद इन्होंने कई सारे फिल्मों में अभिनय किया जो कि सुपरहिट एंड ब्लॉकबस्टर भी हो चुके हैं। इस वीडियो में हम इनकी रियल लाइफ के बारे में बतला रहे हैं। दबंग फिल्म ने कई पुरस्कार जीते, जिसमें संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रियता फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार भी जीता था। बाद में इसे जो है तमिल और तेलुगु में दोबारा बनाया गया था। फिल्म का निर्माण उनके भाई उनके साथ जो अरबाज खान ने किया था। हिंदुस्तान टाइम्स द्वारा यह बताया गया कि फिल्म पूरे देश में पूरे घर में खुल गई है। सलमान खान को उनके प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड मिला था और स्टार ऑफ the स्टार ऑफ the year के मेल के लिए स्टारडस्ट यानी कि अवार्ड मिला था। दोस्तों, इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं सलमान खान सर की Tubelight मूवी को। इस मूवी को 2019 में Release किया गया था और इस फिल्म से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों, इस मूवी की budget and box office collection को इस वीडियो में हम बतला रहे हैं। सलमान खान ने दबंग में कई पुरस्कार जीते, जिसमें संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रियता फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार इन्होंने जीता था। साथ ही शामिल है बाद में इसे तमिल और तेलुगु में दोबारा से बनाया गया था। फिल्म का निर्माण उनके भाई अरबाज खान ने किया था। हिंदुस्तान टाइम्स द्वारा यह बताया गया है कि फिल्म पूरे देश में पूरे घर में खुल गई थी। सलमान खान को उनके उनके जो है प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड मिला था और स्टार ऑफ the year का मेल के लिए स्टारडम अवार्ड भी इनको मिला था। इन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए उनके छठे फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए भी नामांकित किया गया था। एनडीटीवी की अनुपमा चोपड़ा ने अपने प्रदर्शन के बारे में लिखा कि यह एक जीवन भर की भूमिका है और सलमान खान ने इसे ऐसे यानी काटते हैं जैसे कोई भूखा आदमी दावत खा जाता है। वह पूरी तरह से उनके साथ जो उसमें रहता है और साथ ही जो है अकड़ता है और उनके साथ जो है लड़खड़ाता है और यहाँ तक कि खुद को जो है धोखा भी देता है। सलमान खान की 2011 की पहली रिलीज मूवी रेड्डी थी। रेड्डी फिल्म ने 2011 की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने की बॉलीवुड फिल्म होने का रिकॉर्ड बनाया है। वह अगली बार उनके साथ जो है बॉडीगार्ड में दिखाई दिए थे, जो 2010 में इसी नाम की मलयालम फिल्म को रीमेक की गई थी। फिल्म को समीक्षकों द्वारा अच्छी तरह से प्राप्त की गई थी और ये मूवी जो है हालांकि यह वर्ष की भारत यह वर्ष के भारत की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म साबित हुई थी। बॉडीगार्ड मूवी जो है लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था। एक था टाइगर फिल्म के पहले गाने यानी कि माशा अल्लाह के लॉन्च के मौके पर कैटरीना कैफ के साथ जो है सलमान खान की 2012 की पहली रिलीज एक था टाइगर मूवी थी, जहां उन्होंने कैटरीना कैफ के साथ जो है काम किया था। कैटरीना कैफ के साथ और एक भारतीय जासूस के रूप में काम किया था। फिल्म को समीक्षकों से मिली-जुली प्रतिक्रिया मिली थी और बॉक्स ऑफिस पर बेहद बेहद मजबूत यानी कि सग्रह की शुरुआत हुई थी। यह फिल्म यशराज फिल्म के साथ जो है उनके पहले जुड़वा को चिन्हित करती है। सलमान खान ने 2012 में अरबाज खान के निर्माण के तहत जो है दबंग की अगली कड़ी दबंग टू को भी रिलीज कर दिया था। दबंग टू फिल्म अंततः वैश्विक स्तर पर 2.5 बिलियन की कमाई की, जो कि यूएसए में कन्वर्ट कर दे तो 33 मिलियन के राजस्व के साथ एक बड़ी वित्तीय सफलता के रूप में ये मूवी उभरी थी। एक साल के अंतराल के बाद सलमान खान की 2014 की पहली रिलीज जय हो मूवी थी, जिसमें उन्होंने डेजी शाह के साथ जो अभिनय किया था। उनकी दूसरी रिलीज मूवी किक थी, जो कि तेलुगु फिल्म की रीमेक है, जिसमें रुदई ईद यानी कि भारत में दो अरब क्लब होने क्लब उन्होंने फिल्म का यानी कि हैंग ओवर गीत भी गाया था। दोस्तों, सलमान खान ने इस फिल्म के लिए एक गीत भी गाए थे।
इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं सलमान खान सर की रियल लाइफ को और इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। इस वीडियो में हम इस मूवी को फुल इस मूवी को फुल हिंदी में रिव्यू कर रहे हैं। आप लोग को पता है मैं जिस मूवी को रिव्यू करता हूं उस मूवी की स्टार कास्ट के बारे में आप लोग को ज़रूर बतलाता हूं। इस फिल्म को रिलीज़ किया गया था 2017 में। ट्यूबलाइट मूवी एक बेहतरीन मूवी है जो कि एक देशभक्ति फिल्म के ऊपर बनाया गया है और ये मूवी काफ़ी बेहतरीन कमाई किया है। इस मूवी को बनाया गया था 100 करोड़ के बजट पे और इस फिल्म ने दो सौ छब्बीस, दो सौ बारह करोड़ का इनकम इस फिल्म ने किया है, यानी कि अपने बजट को रिकवर किया है और काफ़ी ज़्यादा इनकम भी इस फिल्म ने किया था। एक साल के अंतराल के बाद सलमान खान की 2014 की पहली रिलीज जय हो मूवी थी जिसमें उन्होंने डेंजी शाह के साथ अभिनय किया था। उनकी दूसरी रिलीज मूवी किक एक तेलुगु फिल्म की रीमेक थी। साथ ही सलमान खान की 2015 की पहली फिल्म बजरंगी भाईजान जिसे ईद पर रिलीज किया गया था, जो उनके साथ आलोचकों और जनता से सकारात्मक समीक्षा मिली थी और रिलीज होने पर बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। फिल्म ने अपने पहले हफ्ता में एक सौ चौरासी बिलियन की कमाई किया था। साथ ही यूएसए में कन्वर्ट कर दे तो 24 मिलियन की कमाई करते हुए पीके के पीके मूवी को पीछे छोड़ दिया था। साथ ही पीके के बाद 300 क्लब में प्रवेश करने वाली यह सलमान खान की पहली और दूसरी बॉलीवुड फिल्म थी। यह फिल्म वर्तमान में भारत और दुनिया भर में 6 बिलियन से अधिक के संग्रह के साथ दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई है। बजरंगी भाईजान ने अपने रिलीज के 20 दिनों के भीतर ही 300 करोड़ को पार कर लिया और भारत में अब तक की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जबकि उनकी दूसरी फिल्म प्रेम रतन धन पायो एक दिवाली रिलीज को आलोचकों और जनता और जनता से मिश्रित समीक्षा मिली और रिलीज के बाद ही बॉक्स ऑफिस पर जो है कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। यह फिल्म 1 बिलियन से अधिक की कमाई करने वाली सलमान खान की लगातार नौवीं फिल्म बन गई थी। फिल्म ने अपने पहले हफ्ता में 1.73 बिलियन की कमाई किया था, जो कि यूएसए में कन्वर्ट करते हुए 27 मिलियन की कमाई इस फिल्म ने किया था। साथ ही 25 नवंबर तक फिल्म ने जो है काफ़ी बेहतरीन कमाई की और यूएसए में कन्वर्ट कर दे 2.1 मिलियन का संग्रह किया था। इसके साथ ही सलमान खान की बैक टू बैक फिल्में यानी देने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए थे और एक जिन्होंने घरेलू स्तर पर 2 बिलियन की कमाई की यूएसए में कन्वर्ट कर दी तो 27 मिलियन से अधिक की कमाई किया था, शुद्ध संग्रह किया था। वह भारत में एक ही वर्ष में 5 बिलियन यानी कि छियासठ मिलियन से अधिक के घरेलू शुद्ध संग्रह करने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए थे। 2016 की सलमान खान की पहली फिल्म यशराज फिल्म के लिए यशराज फिल्म के लिए अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित एक और ईद रिलीज यानी कि सुल्तान को आलोचकों और जनता दोनों से सकारात्मक समीक्षा मिली और जिसने जो है बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। फिल्म ने फिल्म ने औसत यानी कि फिल्म ने औसतन सेवेंटी सेवेंटी परसेंट दर्शकों की संख्या में शुरुआत की थी और अपने शुरुआती दिनों में लगभग जो है तीन सौ पैंसठ मिलियन की कमाई की थी, 4.7 मिलियन की कमाई की और फिल्म ने अपने पहले हफ्ता में एक और यानी कि ज़बरदस्त ओपनिंग किया था, चौहत्तर पॉइंट छियासी करोड़ का इनकम किया था और निन्यानवे करोड़ यूएसए का संग्रह किया था, जिसने जो है इसके पहले हफ्ता के कुल संग्रह लगभग जो 2.8 मिलियन हो गया था और यूएसए में कन्वर्ट करो तो 28 मिलियन हो गए थे। और अपने दूसरे हफ्ता के अंत तक फिल्म ने अनुमानित कि टू पॉइंट अठहत्तर मिलियन कमाई किए थे और यूएसए में कन्वर्ट करते तो 37 मिलियन की कमाई की थी और बाद में 300 करोड़ से अधिक की कमाई करने वाली सलमान खान की दूसरी फिल्म बन गई थी। और 9 अगस्त तक फिल्म ने दुनिया भर में 5.83 बिलियन की कमाई किया था, जो कि यूएसए में कन्वर्ट करते तो 77 मिलियन की कमाई इसने किया था और अकेले ये मूवी काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन किया था। दोस्तों इस video में हम रिव्यू कर रहे हैं सलमान खान की फिल्म को, ट्यूबलाइट मूवी को, और इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। और ट्यूबलाइट मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक अनसुने फैक्ट को हम बता रहे हैं जो कि आप लोगों को जानने में काफ़ी ज़्यादा मज़े आ रहे होंगे। जून 2017 में सलमान खान ने ट्यूबलाइट में दिखाई दिए। एक था टाइगर और बजरंगी भाईजान के बाद कबीर खान के साथ उनका तीसरा सहयोग था। इस फिल्म में सलमान खान के वास्तविक जीवन के भाई सुहेल खान थे और अपनी उच्च उम्मीदों के बावजूद फिल्म बॉक्स ऑफिस में मजबूत प्रदर्शन करने में विफल रही। सलमान खान की 2017 की दूसरी रिलीज टाइगर जिंदा है फिल्म एक था टाइगर की अगली कड़ी ने अपने जो है शुरुआती हफ्ता में दुनिया भर में 190 करोड़ की कमाई की और जनवरी 2018 तक फिल्म ने दुनिया भर में 5.52 बिलियन की कमाई किया और यूएसए में कन्वर्ट कर दो तो 73 मिलियन की कमाई की थी, जिसमें भारत में 4.28 बिलियन की कमाई किया था और सत्तावन मिलियन से अधिक की कमाई की थी। सलमान खान ने भारत में अभिनय किया था जो कि 5 जून 2019 को रिलीज हुई थी और दबंग 3 जो कि 20 दिसंबर 2019 को रिलीज हुई थी। इस बीच क्रिसमस यानी 2019 के आसपास रिलीज होने वाली किक मूवी किक, किक 2 में देरी हो गई थी और दिसंबर 2020 में सलमान खान ने हमें सलमान खान ने जो है महेश मांजरेकर द्वारा निर्देशित अंतिम the final truth के लिए फिल्मांकन शुरू किया है, जिसमें उन्होंने एक यानी कि सिख पुलिसकर्मी की भूमिका निभा रहे हैं और इस मूवी को 2022 में अब रिलीज़ किया जाएगा। इस मूवी की कैमियो मैंने तैयार किया है और इस मूवी के कई सारे लिंक्स और रूमर भी बाहर आए थे। दोस्तों इस video में हम सलमान खान की रियल लाइफ को रिव्यू कर रहे हैं, इनसे जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों video पसंद आ रहा हो तो आप इस video को लाइक कर सकते हो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Tubelight movie को 2017 में Release किया गया था। इस फिल्म को डायरेक्ट की थी कबीर खान ने और इस मूवी की प्रोड्यूसर है सलमान खान, कबीर खान एंड सलमान खान ने मिलकर इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है। सलमान खान, सोहेल खान, ओम पुरी, साथ ही जो है मतीन रे टांगू और उनके साथ जो है झूझू नजर आई थी। झूझू एक जो है चीनी अभिनेत्री है जो कि इस फिल्म से हिंदी फिल्म में शुरुआत की है और इनका ये अंतिम मूवी है। सलमान खान फिल्म द्वारा इस मूवी को प्रोडक्शन किया गया है। साथ ही कबीर खान सर ने इस मूवी को प्रोड्यूस किया है। 23 जून 2017 को इस मूवी को इंडिया में रिलीज कर दिया गया था। मूवी का बजट था 100 करोड़ और फिल्म ने 211 करोड़ का इनकम किया हुआ है। दोस्तों ये मूवी काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक है। अगर आप लोगों ने इस मूवी को अभी तक नहीं देखा हुआ है तो आप इस फिल्म को सबसे पहले देख लीजिए। दोस्तों इस वीडियो में मैंने सिर्फ इस मूवी को रिव्यू किया है, इस मूवी के फैक्ट को बता रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ रहे आगे बढ़ते हैं और इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में हम जानते हैं जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। गैल लथी येंद मूवी थे जो कि एक सता एक जो है सचा एक जो है सकारात्मक प्रतिक्रिया के लिए ये फिल्म खुली थी। उनको एक सकारात्मक प्रतिक्रिया के लिए ये फिल्म खुला था और उनकी तमिल शुरुआत थिल्लू थिल्लू मूवी थी। थिल्लू मिल्लू उसी यानी कि शीर्षक वाली उन्नीस सौ उन्नीस सौ इकहत्तर की तमिल कॉमेडी फिल्म की रीमेक मूवी थी। एक व्यावसायिक सफलता मूवी थी। 2014 में वह मलयालम फिल्मों उनके साथ जो है बला क्लासिक मूवी में काम किया था। साथ ही उत्सव, साथ ही जो है समिति गार्से ओन कृति और साथ जो है अंजलि मेनन के बेंगलोर डेंज में जो है देखी गई थी। और साथ ही उन्होंने सिद्दीकी की उनके साथ जो है भास्कर द रास्कल में विस्तारित केमियो की भूमिका के लिए इन्हें जो है शूट की गई थी। वह अपनी भूमिका को दोहराते हुए साथ ही जो है थताथीन और साथ ही जो है मरयाथू में तमिल रीमेक की भी उनके साथ जो है शूटिंग कर रही है। वह जो है सलमान खान के साथ हिंदी फिल्म ट्यूबलाइट में माया के रूप में भी दिखाई दी। उन्होंने सैफ अली खान के साथ भी काम किया है। ट्यूबलाइट फिल्म को डायरेक्ट किया है कबीर खान सर ने और इस फिल्म को प्रोड्यूस भी कबीर खान सर ने ही किया है। तो इनके रियल लाइफ के बारे में अब हम जानते हैं। कबीर खान सर एक भारतीय फिल्म निर्देशक है, पटकथा लेखक और साथ ही जो है छायाकार हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत जो है साथ ही डॉक्यूमेंट्री फिल्मों के डॉक्यूमेंट्री फिल्मों में काम करके किया था और फिर 2006 में काबुल इनके साथ जो है एक्सप्रेस के साथ जो है फीचर फिल्म निर्देशक की शुरुआत की थी, जिसके बाद न्यूयॉर्क में 2009 एक था टाइगर फिल्म 2012 में इन्होंने इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। बजरंगी भाईजान 2015 में और फैटम फिल्म 2015 में और tubelight मूवी 2017 में इन सभी फिल्मों को इन्होंने ही डायरेक्ट किया है। सलमान खान का जन्म यानी कि राशि उनके साथ जो है राशिदुद्दीन खान का एक मुस्लिम उर्दू भाषा एक मुस्लिम उर्दू भाषी पिता और उनके साथ जो है लीला नारायण राव के एक हिंदू तेलुगु भाषी माँ से हुआ था। साथ ही इनका जो इनके साथ जो है रशीदुद्दीन जो कि उत्तर प्रदेश के साथ ही फरू उनके साथ जो है फर्रुखाबाद जिले के कैम उनके साथ जो है कैम कैमगंज के रहने वाले पठान थे। उनके साथ जो है डॉक्टर जाकिर हुसैन और भारत के राष्ट्रपति उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर के भीतर उन्नीस सौ उनहत्तर के भतीजे थे और उनके साथ जो है एक एक जो है कम्युनिस्ट और राजनेता थे, जिन्हें जो है इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी ने, जिन्हें इंदिरा गांधी ने राज्यसभा के साथ जो है यानी कि मनो, मनोनीत सदस्य के रूप में संपादित किया था। 1970 के दशक की शुरुआत में वह जो है अपेक्षाकृत कम उम्र के वह जो है राजनीतिक विज्ञान के प्रोसुफ उन प्रो, प्रोफेसर भी थे और 1970 के दशक के शुरुआत में वह जो है जवाहरलाल नेहरू और विश्वविद्यालय के संस्थापक यानी कि प्रोफेसर में से एक बन गए थे। उनकी बहन अनुषे टशन और साथ ही जो धूम थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक और फिल्म निर्माता विजय कृष्णा आचार्य की पत्नी है। साथ ही कबीर खान ने दिल्ली और साथ ही जो विश्वविद्यालय के किरोडीमल उनके साथ जो है कॉलेज के साथ साथ जो है दिल्ली में जामिया जामिया और साथ ही मिलिया इस्लामिया में पढ़ाई की है। उन्होंने टेलीविज़न और साथ ही जो होस्ट और अभिनेत्री मिनी माथुर से शादी की है, जिनसे जो है उनके दो बच्चे हैं और साथ ही विवान और उनके साथ जो है सायरा। शुरुआती दिनों में उन्होंने सईद नकली, सईद नकमी और जैसे जो है प्रमुख पत्रकार के साथ जो है काम किया है। एक पूर्ण, एक जो है पूर्णकालिक फिल्म जो है निर्माता बनने से पहले उन्होंने सईद नकवी के साथ जो है एक कैमरामैन और साथ ही निर्देशक के रूप में काम किया है और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों के कारण जो है उनके लिए दुनिया भर में यात्रा की है। फ्रेंड, इस वीडियो में हम रिव्यू करें कबीर खान की रियल लाइफ के बारे में, जिन्होंने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है ट्यूबलाइट मूवी को। कबीर खान अपने करियर की शुरुआत 25 साल की उम्र में यानी कि गौतम घोषा, गौतम घोष द्वारा निर्देशित उनके साथ जो है डिस्कवरी चैनल की डॉक्यूमेंट्री फिल्म बियंदा से की थी। साथ ही बियंदा हिमालय में उन्नीस सौ छियानवे के लिए एक छायाकार के रूप में की गई थी। इसके बाद उन्होंने सुभाष चंद्र बोस की इंडियन इंडियन नेशनल उनके साथ आर्मी पर आधारित डॉक्यूमेंट द साथ ही जो है फॉरगॉट आर्मी उन्नीस सौ निन्यानवे के साथ अपना निर्देशन शुरू किया था। इसके बाद उन्होंने मुख्य धारा के सिनेमा पर अपना ध्यान केंद्रित करने से पहले दो और उनके साथ जो है वृत्त चित्रों का निर्देशन किया था। सलमान कबीर खान ने यशराज फिल्म के उनके साथ जो है समर्थित काबुल एक्सप्रेस के माध्यम से शुरुआत की थी, जिसने जो है उन्हें चौवनवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार में एक निर्देशक की सर्वश्रेष्ठ पहली फिल्म के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार प्राप्त किया था। और इसके बाद उन्होंने यशराज फिल्म के साथ जो है दो और फिल्मों का निर्देशन किया था। साथ ही अर्थात न्यूयॉर्क और एक था टाइगर फिल्म, जबकि काबुल एक्सप्रेस और औसत के और औसत से कम प्रदर्शन करने वाली मूवी थी और न्यूयॉर्क और एक था टाइगर फिल्म दोनों ने उसे जो है मुख्य धारा की सफलता सफलता तक जो है पहुंचाया था। यशराज फिल्म यशराज फिल्म्स के साथ जो है अपनी थ्री फिल्मों की डील यानी कि समाप्त होने के बाद सलमान कबीर खान ने अपनी खुद की प्रोडक्शन कंपनी की स्थापना की और उनके साथ जो है बजरंगी भाईजान के साथ जो है मुख्य धारा की पटकथा लेखन में कदम रखा था।
जो कि उनकी अब तक की सबसे सफल फिल्म है और विश्व स्तर पर जो है तीसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म रही है। इस फिल्म ने तिरसठवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कारों में संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ यानी लोकप्रिय फिल्म के लिए राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार प्राप्त किया है। बजरंगी भाईजान की सफलता के बाद उनके साथ जो है उद्धरण वांछित उन्होंने कैटरीना कैफ और सैफ अली खान को जो है यानी कि फैंटम में निर्देशक निर्देशित किया था, जो कि 26 को 11 के हमले पर जो है आधारित एक ऑल आउट एक्शन मूवी था। कबीर खान ने फिर से सलमान खान के साथ ट्यूबलाइट पर सहयोग किया, जो 2015 की अमेरिकी फिल्म लिटिल बॉय की आधिकारिक रीमेक मूवी थी, जो उन्नीस सौ बासठ के चीन भारतीय युद्ध की पृष्ठभूमि पर आधारित मूवी है। और जून 2017 में दुनिया भर में रिलीज के उनके साथ जो है चीनी अभिनेत्री जूजू की शुरुआत हुई थी। मूल की तरह ही फिल्म को नकारात्मक समीक्षा मिली, लेकिन सलमान खान के प्रदर्शन और निर्देशक के कारण इसे जो है थोड़ा इसे जो है यानी कि थोड़ा उससे थोड़ा बेहतर मिला। बाद में 2019 में उनकी पहली वेब वेब श्रृंखला द उनके साथ जो है फॉरगटन आर्मी और साथ ही आज़ादी के लिए सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंदी फौज पर जो है आधारित फाइव यानी एपिसोड मूल अमेजन प्राइम वीडियो पर रिलीज हुई थी। श्रृंखला का आधार उनके उन्नीस सौ निन्यानवे के इसी नाम के साथ ही वृत्तचित्र से अलग है। साथ ही कबीर खान अगली बार उन्नीस सौ तिरासी की क्रिकेट विश्व कप में भारत की ऐतिहासिक जीत पर आधारित फिल्म 83 के 83 रिलीज होने का इंतजार कर रहे हैं, जिसमें रणवीर सिंह भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कपिल देव की भूमिका निभाएंगे। उनकी अगली फिल्म द साथी जो है जुकीफर एक यानी चीन भारतीय प्रोडक्शन है। यह एक यात्रा संबंधी ड्रामा फिल्म है जिसकी शूटिंग जो है चीनी भारत चीनी जो है शहर में उनके साथ जो चेंगदू और साथ ही जो है आसपास के क्षेत्र में की जा रही है। फिल्म का अनुमानित बजट जो है 25 मिलियन था, एक सौ छिहत्तर करोड़ है और इसमें जो है एक प्रमुख भारतीय अभिनेता और एक प्रमुख चीनी अभिनेत्री का अभिनय किया जाएगा। इस फिल्म में आपको सलमान खान उनके साथ सोहेल खान भी नजर आएंगे सहायक भूमिकाओं में। दोस्तों इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं इस मूवी को और इस फिल्म से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। चलिए अब यहाँ से हम सलमान खान की रियल लाइफ के बारे में हम जानेंगे, बतलाएंगे कि सलमान खान सर अब तक जो है कितने फिल्मों में काम कर चुके हैं और इनका कौन सा मूवी हिट हुआ है और कौन सा फिल्म फ्लॉप हुआ है। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। ये है सलमान खान। इनके पिता एक पटकथा लेखक है। सलीम खान के बेटे सबसे बड़े बेटे हैं। सलमान खान ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत बीबी हो तो ऐसी फिल्म से किया था। उन्नीस सौ अट्ठासी में सहायक भूमिका के साथ की, जिसके बाद जो है मैंने प्यार किया में एक अहम भूमिका निभाई थी। उन्नीस सौ नवासी में एक प्रमुख भूमिका के एक प्रमुख भूमिका निभाई और सलमान खान ने बॉलीवुड में उन्नीस सौ नब्बे के दशक में रोमांटिक ड्रामा हम आपके हैं कौन फिल्म में काम किया था।
हम आपके हम आपके हैं कौन सहित कई मूवी जो है प्रस्तुतियों में भूमिकाएं जारी रखी थी और उन्नीस सौ चौरानवे में एक्शन कॉमेडी अंदाज अपना अपना फिल्म में अभिनय किया था। मूवी को उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज किया गया था। एक्शन थ्रिलर करण अर्जुन मूवी उन्नीस सौ पंचानवे में रिलीज किया गया था। कॉमेडी बेबी नंबर वन उन्नीस सौ निन्यानवे में रिलीज किया गया था और साथ ही पारिवारिक ड्रामा मूवी हम हम साथ साथ हैं में उन्नीस सौ निन्यानवे में इनको देखा गया था। सन 2000 के दशक में गिरावट की सामना करना पड़ा था सलमान खान को और एक यानी कि संक्षिप्त अवधि के बाद सलमान खान ने 2010 में दबंग मूवी, 2010 में रेडी फिल्म और 2011 में एक था टाइगर फिल्म का निर्माण किया। 2012 में किक फिल्म को निर्माण किया था और 2014 में उनके साथ जो है सुल्तान जैसे सफल एक्शन फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाकर यानी कि अधिक यानी कि स्टारडम हासिल कर लिया था। 2016 और उनके साथ जो है टाइगर जिंदा है मूवी 2017 में इन्होंने अभिनय किया है। साथ ही अपने अभिनय करियर के अलावा सलमान खान एक टेलीविज़न प्रस्तुत करता है जो कि अपनी चैरिटी उनके साथ जो है बीइंग ह्यूमन उनके साथ फाउंडेशन के माध्यम से मानवीय कारणों मानवीय कारणों को बढ़ावा देते हैं। सलमान खान ऑफ स्क्रीन यानी जीवन विवादों और साथ ही कानूनी परेशानियों से भरे हुए हैं। 2015 में उन्हें जो है लापरवाही से गाड़ी चलाने के मामले में गैर इरादतन हत्या का दोषी ठहराया गया था, जिसमें उन्होंने अपनी कार से पांच लोगों को कुचल दिया था, जिसमें एक की मौत हो गई थी, लेकिन साथ ही अपील पर जो है उनकी सज़ा को रद्द कर दिया गया था। साथ ही अप्रैल 2018 को सलमान खान को एक काला हिरन उनके साथ जो है शिकार मामले में दोषी ठहराया गया था और पाँच साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। वह फिलहाल जो है जमानत पर बाहर है, जबकि एक अपील पर सुनवाई अभी भी चल रही है। केस चलने के बावजूद भी सलमान खान ने उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2020 तक जो है वर्ष की सबसे अधिक कमाई करने वाली 10 यानी फिल्मों में अभिनय किया है, जो कि हिंदी सिनेमा के इतिहास के किसी भी अभिनेता के लिए सबसे अधिक है। साथ ही सलमान खान भाइयों के साथ जो है अरबाज खान उनके साथ जो है बाएं और सोहेल खान दाएं के तरह रहते हैं, यानी कि दाएं और बाएं हाथ के तरह इनका दो, दोनों भाई जो है साथ रहते हैं। सलमान खान पटकथा लेखक सलीम खान और उनकी पहली पत्नी साथ ही जो है सुशीला चरक के सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने बाद में सलमान खान नाम अपनाया था और 27 दिसंबर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पैंसठ को एक हिंदू माँ और एक मुस्लिम पिता के घर पैदा हुए थे। सलमान खान का पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ है और उनके दादा दादी साथ ही जो है अला कोजई साथ ही जो है पश्तून थे और अफगानिस्तान से आए थे, जो कि 2700 के दशक में मध्य के उनके साथ जो है इंदौर और राज्य इंदौर साथ ही जो है रेजिडेंसी अब यानी कि मध्य प्रदेश में पड़ती है, ब्रिटिश भारत में आकर बस गए थे। हालांकि उनके साथ जो है जसीम खान ने अभिनेता की अपनी जीवनी अपनी जीवनी में कहा है कि उनके पूर्वज यानी कि ब्रिटिश भारत वर्तमान खैबर और साथ ही जो है पख्तूनख्वा पाकिस्तान के उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत की है। साथ ही साथ ही जो है इस बार घाटी में वह जो है मल वह जो है मलकंद में यूसुफ जई और साथ ही जो है पश्तूनों की अकू जई में उप उनके साथ जो है जनजाति के थे और उनके दादा अब्दुल राशिद खान एक यानी कि इंदौर राज्य के उप उनके साथ जो है महा महानिरीक्षक थे और जिन्हें जो है जिन्हें जो है होलकर काल के दिलेर और जंग यानी कि जंग जो है पुरस्कार के सम, उनके साथ जो है सम्मानित किया गया था। सलमान खान की मां एक गृहिणी है और जिनके पिता यानी कि बलदेव सिंह
को रिव्यू कर रहे हैं। इस मूवी की budget and box office collection के बारे में भी इस video में हम बातें कर रहे हैं। दोस्तों इस फिल्म को अब हम यहाँ से इंग्लिश में रिव्यू करेंगे। आप लोगों को पता है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आपको मूवी रिव्यू देखने को मिलता है। भारत मूवी 2019 की एक सुपर हिट मूवी है और इसकी box office collection and budget के बारे में भी इस video में हम बतला रहे हैं, तो इस video में आप अंत तक बने रहिए। Bharat movie is a 2019 Indian language drama film written and directed by the Ali Abbas Zafar. दोस्तों इस फिल्म में स्टार कास्ट में Salman Khan and Katrina Kaif lead role में नजर आए हुए हैं। Based on the 2014 South, South Korean film and Ode to the My Father and principal photography for the Bharat began in April 2018. Shooting took the place at the in such location as the Abu Dhabi, Spain and Malta, Punjab and Delhi. Kaif joined the and cast soon the after Priyanka Chopra and opted out of the role and after the filming and commenced for her and impeding the an engagement to the Nick Jonas in filming and concluded in the March 2019. The film score was the and composed by the and Julius the and Pekim and the song and were and composed by the Vishal Shekhar with the lyrics the written by the Irshad Kamil and released the under the and banner T-Series movie. Bharat movie was the release and uh, theatrically released in India 5, uh, 5 June 2019 on the end occasion of the Eid ul Fitr and received mostly and mixed review from the critics who the and appreciated the performance of the cast but with the and criticism aimed at the story and the screenplay. The film earned 42.30 crores in the first day and became and Salman Khan biggest opening day and released the it is the end emerged as the commercial hit the because of the big budget with the worldwide gross 325.58 crores. The set in the Delhi during 2010 the film the begin win the Bharat and the sope in the show in the shopkeeper refused to the part with the and store the and despite the and the low credit offer on his the 17th birthday hell tells his the and post life to the end grandiose the end film the goes into the end flashback. Bharat movie parents in the CBC board in the train to the India with the money and refugees for the safety from Pakistan and Three ball and rose the Bharat loses his the end body sister and Gudiya in the end chose. Bharat is the father Gautam Satya and Behin to the search for the Gudiya. He the his the Bharat the end promise him to the take care of the family and move to the end imported the goods store of the Gautam is sister in Jamuna and here the end husband the Kimat Rai Kapoor is the chill in Bharat looks to the end and the supported the family he the end wife and the befriend is the young boy in the Vilati in the the meet in the roadside the end circus work and Radha is the end fell in love the interior join the end great the end Russian circus. Bharat has the end attended lot uh, uh, fame in the in years has the end uh, spent of the in uh, circus during the end celebration his the end brother encounter hot in the end accident will and trying to the end Emulate him he the end bed the end tearful and goodbye with the Radha do you to the end Nehru and that the country is the end rated Bharat and Vilayati look for the in various jobs. In Bharat joining in Indian the in migrant the in promoted by oil discovery in Saudi Arabia to earn money from his the second sister the Mahek in marriage. Three he in the falls in love with his the in chief and in chief engineer and Kumud Raina who hid and finally address is the in Madam Sir. And Kumud asked the Bharat for the in marriage, but he the and refuses out of the in father. It is the world come in the in why of the end fulfilling the in Gautam is the in promise back in India and Kumud arrived to the end announces here love for the Bharat the in begin in the end life in the relationship. <clears throat> Jamna Desi Bharat is the end accepted for the job of the in, in the station mentioned and during the 1983 Cricket World Cup in Kimat in need of the money and plans to the and sell the store but Bharat the end disagree and the set had the in Jamna and Jamna had the worked hard and he and did not the want to sell the store in Kimat and ask him to the boy the in store from him. Bharat does to the and still has the in hope is the in Gautam will come back the in Bharat and leaves India again with the in Vilayati is the in seller for the in period of the 8 month. He the in years the in and now the in money to the boy the store in the Vilayati in marriage the end Susan and Fro Junior after the end Economy and liberalization in India is the and globalization. And Kamut became the and creative director of the newly and from GTV and the and runs the in program which is the and uh, relative and spreaded the during the end of partition and rounded the during the in program Bharat the and converses with the Meher and London the and resident adopt adopted by the and British family during the end partition and the realize his the end Goria and the comes back to the India and emotional running into the and Janki Janki this and soon the after Bharat hopes to the and find Gautam also. Bharat decided to the sell uh, sell the store with the end uh, is to bond the in refuse to the end despite the losses before the enriching the end uh, train Gautam and promised we and world the Ronit with him. It is the store the explaining why the Bharat hold on the store and for so long and Bharat the realized Gautam is the end probably too old and sorrow the still he the insists the end vision of the end usuring the Bharat and keep it is the end promises and the asking him to move the end tearful Bharat the end marries Kamut Fe and the finally moving on this the Bharat is the based on the South Korean film Ode to My Father 2014 with the end the and tracks the history of the South Korean the end of prior to the end men's life the spanning from the 1950 to the 2010. Bharat began principal photographer in the mid-April 2018 and the based on in the based on 2019. The Delhi and Punjab, the and Priyanka Chopra, who was the in cast one of the and leading a lady opted out of the film days the and before filming the NSK Nikhil and Namit CEO of the real life the production inside the Priyanka quit do you to the hear the engagement to the Nick Jonas she was the end replaced by the Katrina Kaif the and shared the news on here the Instagram and account the in filming was the end warped off on 5 March 2019. The climax was the shooting in Film City. The sound direct the in future in filming the were the composed by the Vishal Shekhar and lyrics written by the Irshad Kamil with the music the and arranger and produced the end of Mega and make and make the boss and Jafar Varut and the and composed the song and Jinda with the end Julius the and Become in the released under the banner T series and Dave Rishi in Ghost of the Scroll in the end positively and some raised the and sound review as the near and perfect the end first post and praised the song and Chashni as the insult the and studying the beautiful and Chashni song was the end original song by the Atif Aslam but was the end replaced.
The reception of the Bharat was the release on 5 June 2019. The Association of Eid ul Fitr and Worldwide Collection 6,000 screen including in 4 uh, 4,700 screen in India. The film was the made in available for the video and uh, demand the Amazon uh, Prime Video in, in August 2019. As the of June 2020, the film and held of the 33 approval rating on review the in aggregator website the Rotten Tomatoes based on 18 review with the in average the rating of 5.33. Bharat received, uh, Bharat received mixed review from the critics on the releases. Renuka Bhaya the Times of India give the film the three and half star out of the five star in calling it is the n executing the n escalated the was the in despite the in entertainment humor and the and nobility it is the n propagates the see the n concluded the Bharat is the will and entertain the entertaining and the don't and is count to the end purpose of the commercial and but bullets the Priyanka Priyanka Shah and uh, Priyanka and Sahana Jha of the CNN News 18 the and praising the and Salman Khan for his the and performance the and rates the film with the 3 star out of the N 5 and the film state the and script is the and beat the and language the and required the and sharp the editing in the N C N size for all the is the N virtue the Bharat and fell short of the N big coming tour big coming to the N forces the what is the N cloud turn into N crowd and polar the Android the N analytics and the critic the intern others the N con and concludes with the Jha on a script the entry Ming and give for the star out of the five and D and the declaring it is the end smash hit he the and Project Ali for the end direction and Katrina Kaif and Salman Khan for the performance. He feels that the end film is the end emotional and journey that uh, wins to the end viewers over the end Manjus and Radha Krishna of the Gulf News also and said that the world have a and benefited from the entry meaning so and find the in film and dual threat the and likely to the and test the end patterns of the in audience and she give is the one star out of the five and Ananya Bhattacharya waiting for India Today and praised the in action of the Kaif and Khan but the fails that the main attraction and Sunil Grover. See also the rates the it is with the 3 star out of the 5 in the inconcluded the in Salman has the given his the fans and out of the out the entertainer uh, Rajiv in Rajiv in Masand waiting for the CNN News 18 find of the film And unmistakably and bring is the and scholarly long he the narrated the film with the show star out of the N five Anna me and Bhatis the in first post the find the film and leading the with the week and humor and the and lock star in song the rating it is the V two star the out of the five the and white cat the and concluded for the from and bang at the end froze the and uh, jump with Salman Khan Bharat the is the end mostly and Plodding and truck the and truck the post in 1947 to the end contain in contemporary India and Jyoti Sharma and Bawa of the Hindustan Times and of French it is the emotional Eid winner in the rated with the N 3 star out of the 5 and Shubhra Gupta of the N Indian Express giver 2 star help and star out of the 5 and opens the in good night and thing about the film in this fight it is the an e role and moment it is the an attempt to the end create on the ordinary man without any end particular the skill in Anupama Chopra. Of the film companion and Maidan Sir and woman with the end Cross in the end convocation with the most and the memorable and character in the Bharat ID love to the end uh, and and contemporary in his story told from the here the end perfectly this the end version has the sweep in the end swagger but not the end in young and soul. Bharat is the end opening day and domestic collection of 42.30 uh, 30 crore the uh, it is the highest the opening day collection for the Salman Khan on the second day is the and screening and debate in uh, multiplex yet the end remained the strong in the single screen the three uh, three in the theatre in the earned 31 crore and uh, raising the in total to the end 73.30 crore as the 25 September 2019 with the gross the 2251.27 crore. The finally world wide gross collection the 325.80 58 crore. दोस्तों इस वीडियो में हम भारत फिल्म को फुल हिंदी में रिव्यू कर रहे हैं। इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। इस फिल्म को 2019 में फाइव, फाइव जून को Release kya gaya tha. इस फिल्म को डायरेक्ट किए हुए अली अब्बास जाफर सर और इस फिल्म की कहानी भी इन्होंने ही लिखा हुआ है। और इस मूवी की एक्टर सलमान खान के बारे में इस वीडियो में हम आप लोगों को बतला रहे हैं और इस मूवी की box office collection को भी इस वीडियो में हम शेयर कर रहे हैं। I hope कि वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पे पहली दफ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और इस मूवी के स्टार का सलमान खान के बारे में और भी कुछ अनसुनी बातों को हम जानते हैं। अगर आप सलमान खान के फ़ैन हैं, इनको फिल्मों, इनके फिल्मों को देखना पसंद करते हैं तो इस वीडियो को ऑब्वियसली आप लाइक कर देंगे।
सलमान खान ने उसके बाद एक और फिल्म में काम किया। इस फिल्म का नाम था दबंग। दबंग फिल्म ने कई पुरस्कार जीते, जिसमें संपूर्ण यानी कि मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार भी जीता हुआ है। साथ ही बाद में इसे जो है तमिल और तेलुगु में दोबारा बनाया गया था। फिल्म का निर्माण उनके भाई यानी कि अरबाज खान ने किया था और हिंदुस्तान टाइम्स द्वारा जो है यह बताया गया है कि फिल्म जो है पूरे देश में पूरे घर में खुल गई थी। सलमान खान को उनके प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड भी दिया गया था और स्टार ऑफ the year यानी मिले थे और साथ ही इसके लिए स्टारडस्ट अवार्ड मिला था। उन्हें सर्वश्रेष्ठ यानी कि अभिनेता के लिए उनके छठे फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए भी नामांकित किया गया था। एनडीटीवी की अनुपमा चोपड़ा ने अपने प्रदर्शन के बारे में लिखा है कि यह एक जीवन भर की भूमिका है और सलमान खान इसे जो है ऐसे यानी काटते हैं जो जैसे कोई यानी भूखा आदमी दावत खा जाता है, वह पूरी तरह से उसमें जो है रहते हैं और उसके बाद जो है उसके बाद जो है यानी कि अग्रता और उसके बाद जो है लड़खड़ाते हुए नज़र आते हैं और यहाँ तक कि खुद को धोखा भी देते हैं। सलमान खान की 2011 की पहली रिलीज यानी कि रेडी फिल्म थी। रेडी ने 2011 की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म होने का रिकॉर्ड बनाया है। वह अगली बार बली वह अगली बार बॉडीगार्ड में दिखाई दिए हैं, जो 2010 में इसी नाम की मलयालम फिल्म की रीमेक थी। फिल्म समीक्षकों द्वारा अच्छी तरह से प्राप्त की गई थी, साथ ही प्राप्त नहीं हुई थी, जिसकी हालांकि यह वर्ष की भारत की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है। एक था टाइगर फिल्म के पहले गाने यानी कि माशा अल्लाह के लंच के मौके पर कैटरीना कैफ के साथ जो है सलमान खान की 2012 की पहली रिलीज एक था टाइगर फिल्म थी, जहां उन्होंने कैटरीना कैफ के साथ अभिनय किया था और एक भारतीय जासूस के रूप में काम किया था। फिल्म को समीक्षकों से मिलीजुली प्रतिक्रिया मिली थी और बॉक्स ऑफिस पे बेहद यानी कि मजबूत संग्रह की थी। शुरुआत हुई थी। यह फिल्म फिल्म यानी कि यशराज फिल्म के साथ उनके पहले जुड़वा को चिन्हित करती है। सलमान खान ने 2012 में अरबाज खान के निर्माण के तहत जो है दबंग फिल्म की अगली कड़ी दबंग 2 को रिलीज किया था। दबंग 2 अंततः यानी कि बेसिक यानी स्तर पर 2.5 बिलियन से अधिक की कमाई किए थे। इस पैसे को यूएसए में कन्वर्ट करें तो 35 मिलियन के राजस्व के साथ जो है एक बड़ी वित्तीय सफलता के रूप में उभरा था। एक साल के अंतराल के बाद सलमान खान के 2014 की पहली रिलीज मूवी जय हो थी, जिसमें उन्होंने डेजी शाह के साथ जो है अभिनय किया था। उनकी दूसरी रिलीज मूवी किक थी और एक तेलुगु फिल्म की रीमेक है, जिसने जो है रू ईद पर जो है भारत में टू अरब क्लब उन्होंने फिल्म का यानी कि हैंग ओवर गीत भी गाया था। दोस्तों सलमान खान गाने भी इस फिल्म के लिए गाए थे। इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं सलमान खान की फिल्म भारत को और भारत मूवी से जुड़े कुछ ऐसे फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली दफ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है, इस वीडियो में हम रिव्यू करें सलमान खान की फिल्म भारत को और भारत मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को इस वीडियो में बतला रहे हैं और इस फिल्म के स्टार कास्ट के बारे में भी इस वीडियो में हम बतला रहे हैं। सलमान खान की अगली मूवी 2015 की पहली फिल्म यानी कि बजरंगी भाईजान था, जिसे ईद पर रिलीज किया गया था। उसके बाद यानी कि उसके बाद आलोचकों और जनता के सकारात्मक समीक्षा मिली थी और रिलीज होने पर बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। फिल्म ने अपने पहले हफ्ता में 1.84 बिलियन से अधिक का कमाई किया था। अमेरिकी डॉलर में कन्वर्ट कर दे तो 26 मिलियन से ज़्यादा की कमाई इस फिल्म ने किया था। 26 मिलियन से ज़्यादा कमाई करते हुए पीके के पीके फिल्म को पिछले रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया और पीके के बाद यानी कि 300 क्लब में प्रवेश करने वाली यह फिल्म सलमान खान की पहली और दूसरी बॉलीवुड फिल्म थी। यह फिल्म वर्तमान में भारत और दुनिया भर में 6 बिलियन से अधिक के संग्रह के साथ जो है दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गया है। बजरंगी भाईजान ने अपनी रिलीज के 20 दिनों के भीतर ही 300 करोड़ को पार कर लिया है और भारत में अब तक की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है, जबकि उनकी दूसरी फिल्म प्रेम रतन धन पायो एक यानी कि दिवाली रिलीज मूवी को आलोचकों और उनके साथ जो है जनता से मिश्र समीक्षा मिली हुई है और रिलीज के बाद बॉक्स ऑफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। यह फिल्म वन बिलियन से अधिक की कमाई करने वाले सलमान खान की लगातार यानी नौवीं फिल्म बन गई और फिल्म ने अपने यानी पहले हफ्ता में 1.73 बिलियन से अधिक की कमाई किया था। इस पैसे को यूएसए में कन्वर्ट कर ले तो 27 मिलियन की कमाई के साथ 25 नवंबर तक फिल्म ने 2.1 बिलियन का संग्रह किया और इसके साथ जो है सलमान खान की तीन बैक टू बैक यानी फिल्मों देने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए थे, जिन्होंने घरेलू स्तर पर टू बिलियन से अधिक की कमाई की थी। यूएसए में कन्वर्ट करें तो 28 मिलियन से अधिक की कमाई की। वह जो है भारत में एक ही वर्ष में फाइव यानी कि बिलियन, उसके बाद जो है सेवेंटी मिलियन से अधिक का घरेलू सूद संग्रह करने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए थे। 2016 के दौरान सलमान खान की पहली फिल्म यानी कि यशराज फिल्म के लिए अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित सुल्तान फिल्म को फिर से जो है एक और ईद रिलीज यानी मिली थी। इस फिल्म को ईद के मौके पे रिलीज की गई थी, जिसे यानी कि समीक्षकों और जनता दोनों से सकारात्मक समीक्षा मिली, जिसने बॉक्स ऑफिस के एक कई रिकॉर्ड तोड़ दिए हुए हैं। फिल्म ने औसत यानी कि 70 परसेंट दर्शकों की संख्या में शुरुआत की थी और अपने शुरुआती दिन में लगभग जो है तीन मिलियन से अधिक का कमाई किया था। साथ ही इस फिल्म को यूएसए में कन्वर्ट कर दे तो इस पैसे को 5.1 मिलियन की कमाई की थी यूएसए डॉलर में और फिल्म ने अपने पहले हफ्ता में एक और यानी कि चौहत्तर पॉइंट छियासी करोड़ का इनकम किया था। साथ ही इस फिल्म ने काफ़ी मजबूती दिखाई दिए थे बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पे और एक संग्रह किया जिससे जो है इसके पहले हफ्ता के कुल संग्रह लगभग जो है 2.8 बिलियन हो गया थे। यूएसए में कन्वर्ट करो तो उनतीस मिलियन हो गए थे और अपने दूसरे हफ्ता के अंत तक फिल्म ने यानी कि अनुमानित तौर पे 2.78 बिलियन से अधिक की कमाई की थी, जो कि यूएसए में कन्वर्ट करें तो उनचालीस मिलियन से अधिक थी। और साथ ही इस फिल्म ने 300 करोड़ से अधिक की कमाई करने वाली सलमान खान की दूसरी फिल्म बन गई और 9 अगस्त तक फिल्म ने दुनिया भर में 5.83 बिलियन से अधिक की कमाई की, जिसे यूएसए में कन्वर्ट कर दे तो 82 मिलियन की कमाई इसने दुनिया भर में किया था। सलमान खान 2011 में एस के बी एच प्रोडक्शन यानी कि सलमान खान की यानी कि बीइंग ह्यूमन प्रोडक्शन नामक अपनी खुद की प्रोडक्शन कंपनी लॉन्च किया है। सलमान खान निर्माण से उत्पन्न यानी कि धन बीइंग ह्यूमन संगठन को दान दिया जाएगा और बैनर के तहत बनाई गई यानी कि बन, बनाई गई पहली फिल्म यानी कि बच्चों की मनोरंजक यानी कि छिल्लर पार्टी थी, जिसने जो है सर्वश्रेष्ठ बच्चों की फिल्म, सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा और बाल कलाकार पुरस्कार के लिए थ्री राष्ट्रीय पुरस्कार जीते हैं। साथ ही एस के बी एच प्रोडक्शन की अगली फिल्म यानी कि महेश मांजरेकर द्वारा निर्देशित रीमेक यानी कि साथ ही जो है शिक्षाचे शिक्षाचे उसके बाद जो है आयाचा घो यानी होगी। 2014 में उन्होंने एस के एफ सलमान खान की फिल्म्स नामक एक और प्रोडक्शन हाउस लॉन्च किया गया है। इस बैनर के तले रिलीज हुई पहली फिल्म जो है कनाडा के फिल्म डॉग डॉग कैबी थी। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पे पहले दिन जो है तीन सौ पचास पॉइंट फोर्टी टू यानी कि फोर हंड्रेड फिफ्टी टू डॉलर की कमाई की थी। इस बैनर के तहत जो है अगली बार फिल्में अगली बार फिल्में हीरो थी, जिसमें जो है उन्होंने निखिल आडवाणी का शीर्षक गीत हीरो उसके साथ भी गाया था, जिसमें जो है आदित्य पंचोली के बेटे सूरज पंचोली और सुनील शेट्टी की बेटी आथिया शेट्टी ने अभिनय किया था। और कबीर खान धारा यानी कि बजरंगी भाईजान में करीना कपूर और नवाजुद्दीन सिद्दीकी के साथ खुद सलमान खान ने अभिनय किया था। 2008 में सलमान खान ने 10 का दम यानी कि होस्ट किया था। यह शो यानी कि बेहद लोकप्रिय था और भारत में रेटिंग में नंबर वन स्थान पर चला गया था। इसने शाहरुख खान की किया आप यानी कि पांचवी पास से पांचवी पास से तेज है को पीछे छोड़ते हुए यह औसत यानी कि टू पॉइंट एटी का टी यानी कि टी बी आर फोर पॉइंट फाइव की पीक यानी कि रेटिंग हासिल की थी।
1.37 यानी कि टीवीआर की वह जो है औसत रेटिंग और 2.3 की पीक रेटिंग और उसके साथ जो है एनडीटीवी की अमेजन अमेजन पर जो है ऋतिक रोशन की जुनून कुछ कर दिखाने का औसत यानी कि 76 के औसत की यानी कि टीवीआर उसके बाद जो है 1.1 की पीक रेटिंग के साथ जो है रिपोर्ट को अनुसार शो ने जो है सोनी टीवी को भारतीय यानी टेलीविज़न रेटिंग में अपना तीसरा स्थान हासिल करने में मदद की थी। उन्होंने 2009 में फिर से जो है शो की मेज़बानी की और इस तरह 2008 और 2009 में 10 का दम के लिए सर्वश्रेष्ठ यानी कि एंकर का पुरस्कार जीता था। 2010 में सलमान खान ने बिग बॉस 4 की मेज़बानी की। सलमान खान की मेज़बानी के कारण शो को यानी कि व्यापक रूप से स्वीकार किया गया था और सराहा गया था और अमिताभ बच्चन की प्रसिद्ध यानी कि मेज़बानी को पीछे छोड़ दिया गया था। 8 जनवरी 2011 को ग्रैंड यानी कि फिनाले में एपिसोड को 6.7 की टीआरपी मिली थी, जो कौन बनेगा करोड़पति राहुल दुल्हनिया ले जाएंगे। उसके साथ जो है मास्टर शेफ और DID की लेल यानी कि मास्टर्स जैसे अन्य भारतीय रियलिटी शो के यानी कि फाइनल में सबसे अधिक थी और उच्च यानी कि टीआरपी के कारण जो है सलमान खान ने 2011 में संजय दत्त के साथ जो है फिर से बिग बॉस 5 की मेज़बानी की और बड़ी यानी कि स्वीकृति के कारण जो है उन्होंने 2012 और 2013 में बिग बॉस 6 और बिग बॉस 7 की मेज़बानी की थी। 2013 में सलमान खान ने पहली बार जो है स्टार गिल्ड अवार्ड की मेज़बानी की थी। सलमान खान ने बिग बॉस 8 यानी कि बिग बॉस 9 और Bigg Boss 10, Bigg Boss 11, Bigg Boss 12, Bigg Boss 13 और बिग बॉस 14 को भी होस्ट किया हुआ है। आप लोग को अगर सलमान खान की फिल्में देखना अच्छा लगता है तो इस video को लाइक कर दीजिएगा। इस video में हम भारत फिल्म को रिव्यू कर रहे हैं। इस फिल्म से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। I hope कि ये video आप लोग को पसंद आ रहा होगा। सलमान खान के बायोग्राफर के बारे में भी इस video में हम बात कर रहे हैं। सलमान खान एक ब्रांड के रूप में जुड़े हुए थे जब उन्होंने फिल्म उद्योग में प्रवेश करने से पहले यानी कि कैपा कोला कैपा कोला शो यानी कि फिल्म का शीतल ये हीरो, उसके साथ जो है होडा बाइक और उसके साथ जो है डबल बुल शर्ट यानी भी पहनी थी। उसके साथ विज्ञापन किया था। सुपरस्टार बनने के बाद भी उन्होंने खुद को एक ब्रांड के रूप में जो है प्रचारित करने में काफ़ी दिलचस्पी नहीं दिखाई थी, लेकिन 2002 में उन्हें जो है यानी कि थम्स अप के लिए साइन किया गया था और इसका अनुबंध जो है समाप्त होने तक जो है जारी रखा गया था। बाद में अक्षय कुमार ने सलमान खान की जगह ली और बाद में वह जो है शीतल शीतल पे उसके बाद जो है यानी कि माउंटेन ड्यू के ब्रांड यानी कि एम्बेसडर थे।
जिसके साथ जो है उन्होंने दिसंबर 2010 में जो है अनुबंध समाप्त कर दिया था और उन्होंने एक बार फिर जो है यानी कि थम्स अप को बढ़ावा दिया, लेकिन जल्द ही अनुबंध समाप्त कर दिया गया था। वह अब यानी कि पेप्सी के ब्रांड एम्बेसडर है और वह जो है यानी कि ट्रेवल वेबसाइट यानी कि यात्रा डॉट कॉम के ब्रांड एम्बेसडर भी है और एम्बेसडर भी बन गए हैं, जिसने जो है उन्हें एक यानी कि शेयर धारक भी बना दिया है। वह हिस्ट्री चैनल का चेहरा और उसके साथ जो है सुजुकी मोटरसाइकिलों के नए ब्रांड एम्बेसडर भी है। पहले उन्होंने रेड टेप यानी कि शूज का समर्थन किया था और अब के और अब वह जो है यानी कि रिली उसके बाद जो है रिलैक्सो हवाई का वह जो है समर्थन कर रहे हैं। साथ ही सलमान खान यानी कि डिट डिट डिटर्जेंट ब्रांड वहील के ब्रांड यानी कि एम्बेसडर भी हैं। वह अपने भाई सोहेल खान के साथ जो है यानी कि गोंद के ब्रांड यानी कि क्लोरमिक के लिए भी दिखाई दिए हैं। अभिनेता ने करीना कपूर के साथ एक ज्वेलरी ब्रांड यानी कि संगिनी में भी काम किया है। उसके बाद जो है डरावनीय ब्रांड यानी कि डिक्सी स्कॉट और उसके बाद जो है टेबलेट यानी कि ब्लैकबेरी उसके बाद जो है यानी कि प्ले बुक के प्ले बुक के अलावा वह जो है उसके बाद जो है ब्रिटानिया का टाइगर यानी कि बीस को सलमान खान का वह जो है न्यूनतम समर्थन भी किया हुआ है। वह युवराज सिंह की जगह यानी कि रैनबैक्सी के रिवाइटल का चेहरा भी रहे हैं और एक यानी कि इन ब्रांडों के अलावा उनके पास जो है यानी कि रोटो रोटो मैक पेन और उसके बाद जो है एस एफ यानी कि सोनिक, उसके बाद जो है बैटरियों के विज्ञापन भी दिया है। अब सलमान खान को दुबई स्थित यानी कि फैशन लेबल उसके बाद जो है ए प्लेस के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में शामिल किया गया है और यहीं पे देश में वह जो है प्लम्बिंग और ड्रेनेज यानी कि सिस्टम के अग्रणी निर्माताओं यानी कि एस्ट्रोल पाली के यानी कि टीक नील की लिमिटेड के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में भी हस्ताक्षर किए गए हैं। सलमान खान मुंबई में खुले में यानी कि शौच के खिलाफ मुंबई नगर की वो जो है यानी कि निगम बीएमसी की वह जो है अभिनय के ब्रांड एम्बेसडर भी रहे हैं और सुरक्षा और वह जो है निगरानी ब्रांड यानी कि सीपी प्लस द्वारा उनके वह जो है सीसीटीवी की एम्बेसडर के रूप में भी इन्होंने काम किया हुआ है। इस वीडियो में हम भारत फिल्म को रिव्यू कर रहे हैं। इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हमने बताया है जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। अब समय आ चुका है इस वीडियो से विदा लेने का। दोस्तों आखिरी बात मैं आप लोगों को बतला दूं, इस फिल्म को 100 करोड़ के बजट पे बनाया गया था और इस मूवी ने दुनिया भर में 325.6 करोड़ का इनकम किया हुआ है। इस फिल्म को डायरेक्ट किए थे अली अब्बास जाफर सर ने और इस फिल्म की कहानी भी इन्होंने ही लिखा हुआ है। दो में 5 जून को ये मूवी को रिलीज़ किया गया था। इस फिल्म में सलमान खान, कैटरीना कैफ एंड दिशा पटानी, सुनील ग्रोवर एंड जैकी श्रॉफ नजर आए हुए थे। दोस्तों I hope कि आज का ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर पहली दफ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। फ्रेंड आप लोग को पता है मैं अपने इस चैनल पर किसी भी फिल्म को अपलोड नहीं कर सकता, ये मेरा मजबूरी है। आप लोग को पता है यूट्यूब पे काम करने के लिए हमें कम्युनिटी गाइड एंड कॉपीराइट का ध्यान देना पड़ता है। हम किसी अदर पर्सन के किसी भी चीज़ को अपलोड नहीं कर सकते।
जैसे कि आप लोग को पता है इस वीडियो में हम रिव्यू करें ट्यूबलाइट मूवी को। इस फिल्म से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। दोस्तों ट्यूबलाइट मूवी की budget and box office collection के बारे में इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं। इस फिल्म में आपको सलमान खान, अरबाज खान, उनके साथ जो है कई सारे एक्टर इसमें काम किए थे। इस मूवी को 2018 में रिलीज़ किया गया था। दोस्तों ये काफ़ी बेहतरीन फिल्म है और 2017 के दौरान इस मूवी को रिलीज़ किया गया था। फ्रेंड आज की इस वीडियो में हम इस मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को भी बतला रहे हैं और सलमान खान की रियल लाइफ के बारे में भी इस वीडियो में हम आपको बतला रहे हैं। दोस्तों अगर आप सलमान खान सर के फ़ैन हैं और इनकी फिल्मों को देखना पसंद करते हो तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बतला दूं कि ट्यूबलाइट मूवी आपको यूट्यूब पे देखने को नहीं मिलता है। दोस्तों मैंने आप लोगों को कई सारे वीडियो में बतलाया है कि मैं जो है किसी भी फिल्म को अपलोड नहीं कर सक, कर सकता और आप लोगों का बहुत सारा कमेंट आता है कि मैं जो है अपने चैनल पे मूवी को अपलोड क्यों नहीं करता हूँ। दोस्तों यहाँ पे यूट्यूब पे काम करने के लिए कई सारे पॉलिसीज़ को ध्यान में रख के हमें काम करना होता है। सबसे पहले यूट्यूब पे काम करने के लिए हम किसी भी दूसरे पर्सन के कंटेंट को अपने चैनल पे अपलोड नहीं कर सकते, जैसे कि किसी भी मूवी को हम अपने चैनल पे अपलोड नहीं कर सकते, ना ही किसी वीडियो को। दोस्तों हमें खुद का कंटेंट हमें बनाना पड़ता है और हम जो है मूवी को रिव्यू करते हैं, मूवी के स्टार कास्ट के बारे में बतलाते हैं और मूवी के आईएमडीबी रेटिंग कितनी मिली थी, इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम बात करते हैं। सो फ्रेंड I hope की वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो में रुक सकते हैं, वरना इस वीडियो को स्किप करके आप जा भी सकते हैं। सो फ्रेंड सलमान खान ने अपने नाम से एक प्रोडक्शन कंपनी को खोला है जिसका नाम है एस के बी एच। ये प्रोडक्शन कंपनी का नाम है जो कि सलमान खान जितने भी मूवी को प्रोड्यूस करते हैं वो इसी के बैनर के तले बनाया जाता है। इस फिल्म को भी सलमान खान ने ही प्रोड्यूस किया है, जिसे 2011 में उन्होंने इस कंपनी को खोला था। और प्रोडक्शन सलमान खान की जो है बीइंग ह्यूमन प्रोडक्शन नाम की अपनी खुद की प्रोडक्शन कंपनी लॉन्च की थी 2011 में। फिल्म निर्माण से उत्पन्न उनके साथ जो धन बीइंग और साथ ही ह्यूमन संगठन को दान दिया जाएगा। और बैनर के तहत बनाई गई पहली फिल्म बच्चों की मनोरंजन यानी कि थ्रिलर पार्टी थी, जिसने सर्वश्रेष्ठ बच्चों की फिल्म सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा और बाल कलाकार पुरस्कार के लिए 3 राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता हुआ है।
उसके बाद एस के बी एस धारा जो है प्रोडक्शन की अगली फिल्म महेश मंजरेकर महेश मंजरेकर द्वारा निर्देशित रीमेक यानी शिक्षा के उनके साथ जो है आयशा को घोष की गई थी। साथ ही 2014 में उन्होंने एस के एफ सलमान खान की फिल्म्स नामक एक और प्रोडक्शन हाउस लॉन्च किया था। इस बैनर के तले रिलीज हुई पहली फिल्म कनाडा की फिल्म उनके साथ जो है डॉक्टर डॉक्टर कैबी थी और फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर पहले दिन 350 करोड़ का इनकम किया था, यानी कि काफ़ी बेहतरीन इनकम किए थे। साथ ही इस बैनर के तहत जो है अगली फिल्म हीरो थी जिसमें जो है उन्हें जिसमें उन्होंने निखिल आडवाणी का शीर्षक गीत हीरो भी गाया था और जिसमें जो है आदित्य पंचोली के बेटे सूरज पंचोली और उनके साथ जो है सुनील शेट्टी की बेटी आतिया शेट्टी ने अभिनय किया था। और कबीर खान धारा बजरंगी भाईजान में करीना कपूर और नवाजुद्दीन सिद्दीकी के साथ खुद सलमान खान ने अभिनय किया था। 2008 में सलमान खान ने 10 का दम होस्ट किया था। यह शो बेहद लोकप्रिय हुआ था और भारत में रेटिंग में नंबर वन एक यानी स्थान पर ये शो जो है चला गया था। इसने शाहरुख खान की क्या आप यानी कि पाँचवीं पास से तेज है को पीछे छोड़ते हुए औसत टू पॉइंट इक्यासी का यानी कि टीवी टीआरपी टीवीआरपी और 4.5 की यानी कि पीक रेटिंग हासिल की थी। 1.37 उनके साथ जो है टीवीआर की उनके साथ औसत रेटिंग इसको मिला था 2.3 की पीक रेटिंग। और साथ ही एनडीटीवी इमेजिंग पर जो है ऋतिक रोशन की जुनून और कुछ यानी कि जुनून और कुछ कर दिखाओ कुछ कर दिखाने का औसत था और 0.76 के यानी कि औसत टीआरपी को भी इसने पीछे छोड़ दिया था। बाद में 1.1 यानी कि पीक रेटिंग के साथ जो है रिपोर्ट को रिपोर्ट के अनुसार इस शो ने जो है सोनी टीवी को भारतीय टेलीविज़न रेटिंग में अपना तीसरा स्थान फिर से हासिल करने में मदद की थी और उन्होंने 2.9 में फिर से जो है शो की मेज़बानी की और इस तरह 2008 में और 2009 में 10 का दम के लिए सर्वश्रेष्ठ यानी कि एंकर पुरस्कार भी जीता। 2010 में सलमान खान ने बिग बॉस 4 की मेज़बानी की। सलमान खान की सलमान खान की मेज़बानी के कारण शो को यानी कि व्यापक रूप से स्वीकार किया गया था और सहारा और सहारा और उसके साथ जो है यानी कि सराहा गया था और अमिताभ बच्चन की प्रसिद्ध मेज़बानी को पीछे छोड़ दिया गया था। 8 जनवरी 2011 को ग्रैंड फिनाले ने एपिसोड को 6.7 की टीआरपी मिली। उनके बाद जो है कौन बनेगा करोड़पति राहुल दुल्हनिया ले जाएगा, उनके साथ जो है मास्टर शेफ और डी I D लील मास्टर जैसे उनके साथ जो अन्य भारतीय साथी जो है रियलिटी शो के फाइनल में सबसे अधिक थी, जो कि यानी कि उच्च टीआरपी के कारण जो है सलमान खान ने 2011 में संजय दत्त के साथ फिर से बिग बॉस 5 की मेज़बानी की और बड़ी यानी कि स्वीकृति के कारण उन्होंने 2012 और 2013 में बिग बॉस 6 और बिग बॉस 7 की मेज़बानी भी की थी।
2013 में सलमान खान ने पहली बार स्टार गिल अवार्ड की मेजबानी की। सलमान खान ने Bigg Boss 8 and Bigg Boss 9, Bigg Boss 10 और बिग बॉस 11 जैसी कई सारे सीरीजों में काम किया। बिग बॉस 13 और Bigg Boss 14, Bigg Boss Bigg Boss जो है 15 भी इन्होंने ही होस्ट किया था। साथ ही सलमान खान ने कई सारे विज्ञापनों के एम्बेसडर भी रहे हैं और कई सारे बड़े बड़े कंपनियों का एम्बेसडर है, उसके बारे में अब हम जानते हैं। जैसे कि आप लोग को पता है, सलमान खान एक ब्रांड के रूप में जुड़े हुए थे। जब उन्होंने फिल्म उद्योग में प्रवेश करने से पहले कैंपा कोला और उनके साथ जो है सिल्मा सिल्का सिल्का शीतल पेय हीरो और उनके साथ जो है होंडा बाइक और डबल बुल शर्ट वाले के लिए विज्ञापन दिया था। उनके साथ सुपरस्टार बनने के बाद भी उन्होंने खुद को जो है एक ब्रांड के रूप में प्रचार करने में कभी दिलचस्पी नहीं दिखाई। लेकिन 2002 में उन्हें जो यानी कि थम्स अप के लिए साइन किया गया था और इसका अनुबंध यानी कि समाप्त होने तक जो है जारी रखा गया था। बाद में अक्षय कुमार ने सलमान खान की जगह ली और बाद में वह जो है शीतल पेय और साथ ही जो है माउंटेन ड्यू के ब्रांड जो यानी कि एम्बेसडर बने थे, जिसके साथ उन्होंने दिसंबर 2010 में अनुबंध यानी कि समाप्त कर दिया था और उन्होंने एक बार फिर जो है थम्स अप को बढ़ावा दिया था। लेकिन जल्द ही अनुबंध समाप्त कर दिया गया। वह अब यानी कि पेप्सी के ब्रांड एम्बेसडर है और साथ ही वह जो है ट्रेवल उनके साथ जो है वेबसाइट यातारा डॉट कॉम के ब्रांड एम्बेसडर भी बन गए हैं, जिसने जो है उन्हें एक यानी कि शेयर धारा की बना दिया है। वह जो है यानी कि हिस्ट्री चैनल का चेहरा और उनके साथ जो है सुजुकी मोटरसाइकिल के नए ब्रांड एम्बेसडर भी बन गए हैं। पहले सलमान खान ने रेड टेप यानी कि सूच का समर्थन किया करते थे और अब के उन अब जो है उन्होंने साथ ही जो है रिलैक्सो और साथ ही हवाई का समर्थन कर रहे हैं। सलमान खान की डेढ़ जीर और साथ ही जो ब्रांड वहील के ब्रांड यानी कि एम्बेसडर भी है, वह अपने भाई सुहेल खान के साथ जो है गोद में ब्रांड यानी कि साथ ही जो है क्लोरोमिंड के लिए भी दिखाई दिए हैं। अभिनेता ने करीना कपूर के साथ एक ज्वेलरी ब्रांड यानी कि संगीनी में भी काम किया है। साथ ही इनर बियर ब्रांड यानी कि डिक्सी स्कार और उनके साथ जो है टैबलेट ब्लैक टैबलेट ब्लैकबेरी और साथ ही जो है प्ले बुक के अलावा जो है ब्रिटानिया ब्रिटानिया का टाइगर यानी कि बिस्कुट उनके साथ जो है सलमान का नवीनतम समर्थन है। वह युवराज सिंह की जगह उनके साथ जो है रैन बैक्सी के साथ ही जो है वाइटल का चेहरा भी है और इन ब्रांडों के अलावा उनके पास यानी कि रोमन उनके साथ जो है रोटो मैक पेन और साथ ही जो है एस साथ ही जो है एस एफ उनके साथ जो है सोनिक बैटरी उनके साथ जो है एंडोर्समेंट भी शामिल है। आप सलमान खान को दुबई यानी कि स्थित फैशन लेवल में उनके साथ जो है एस उनके साथ जो है एस प्लेस के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में शामिल किया गया है।
और देश में उनके साथ जो है प्लम्बिंग और उनके साथ उनके साथ जो है यानी कि ड्रेनेज और साथ ही जो है सिस्टम के अग्रणी निर्माताओं के साथ जो है एस्ट्रल पाली के टेक्निकी लिमिटेड के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में इन्होंने हस्ताक्षर किए थे। और साथ ही सलमान खान मुंबई में खुले में शौच के खिलाफ जो है मुंबई नगर और साथ ही जो है निगम बीएमसी के अभियान के ब्रांड एम्बेसडर भी रहे हैं। और सुरक्षा और निगरानी ब्रांड यानी कि सीपी प्लस धारा उनके साथ ही जो है सीसीटीवी एम्बेसडर के रूप में भी हस्ताक्षर किए थे। और सलमान खान अब अमिताभ बच्चन के साथ यानी कि बैक मैजिक के अलावा साथ ही जो है इमामी इमामी हेल्दी एंड उनके साथ जो है टेस्टी हिमानी, साथ ही जो है बेस्ट उनके साथ जो है चाइस और साथ ही जो है रसोई के लिए भी दूसरे एम्बेसडर बन चुके हैं। सलमान खान सर ने वह जो है महत्वाकांक्षी बॉलीवुड अभिनेताओं का साथ ही जो है मार्गदर्शन किया है। वह कुछ बॉलीवुड अभिनेताओं जैसे कि ऋतिक रोशन और अर्जुन कपूर के लिए भी सही आकार में अपने सही आकार में आने के लिए प्रेरणा रहे हैं। साथ ही सनम बेवफा के निर्देशक उनके साथ जो है सावन कुमार टाक को खान की मदद की थी और क्योंकि उन्होंने सावन the love यानी कि सीजन मुफ्त में काम किया था। सलमान खान ने हिमेश रेशमिया और साजिद वाजिद जैसे यानी कि संगीतकारों की सिफारिश की है। उन्होंने साथ ही जो है खामोशी द म्यूजिकल और फिर हम दिल दे चुके सनम बनाने के लिए संजय लीला भंसाली का समर्थन किया था। अभिनेता गोविंदा के करियर को सलमान खान ने बचाया क्योंकि उन्हें जो है पार्टनर में साथ ही जो है समानता भूमिका की पेशकश की गई थी। इसी तरह सलमान खान ने सूरज बड़जात्या को मैंने प्यार किया और बाद में उनके साथ जो है बागी ए रिबेल फॉर लव के लिए भी साथ ही जो है मोहनीश बहल का सुझाव दिया गया था। साथ ही बहल ने सलमान खान की हम आपके हैं कौन और उसके साथ जो हम साथ साथ है और हाल ही में जय हो भी साथ ही जो महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाई है। और इसी तरह उन्होंने तेरे नाम में रवि किशन को भूमिका दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उसके बाद सलमान खान अब उनके साथ जो है कथित तौर पर डैनी डैनी डेंग जोनपा के बेटे उनके साथ जो है निरंजन को निरंजन को उनके साथ जो है सलाह दे रहे हैं। अली राजा और साथ जो है मुराद के बेटे और उनके साथ जो है दिवंगत विजय आनंद के बेटे, साथ ही जो है वैभव आनंद को उनके बॉलीवुड लॉन्च के लिए। इसी तरह आदित्य पंचोली के बेटे सूरज पंचोली और सुनील शेट्टी की बेटी आतिया शेट्टी को भी सलमान खान ने अपने प्रोडक्शन हीरो में लॉन्च किया था। <clears throat> उन्होंने उन्होंने महेश मंजरेकर की 2010 की हिट मराठी फिल्म साथ ही जो शिक्षाच और उनके साथ जो आयाचा घो के हिंदी रीमेक में सोनू सूद को अपनी भूमिका की पेशकश करने का भी फैसला दिया है, क्योंकि उनके साथ वे सीसीएल में खेलते समय चोट लगने के कारण उन्हें जो है कई यानी कि ग्रह कई जो है प्रस्ताव खो गए थे और सलमान ने अपने लंबे समय से उनके साथ जो है वफादार अंगरक्षक को उनके साथ जो है शेरा के बेटे को भी सलाह देने का फैसला किया है।
अरमान कोहली जिनका जो है बॉलीवुड करियर उनके साथ जो है असफल रहा, साथ ही सूरज बड़जात्या की प्रेम रतन धन पायो में सलमान खान के साथ जो है एक प्रमुख भूमिका उन्होंने निभाई थी। उसके बाद सलमान खान ने करियर के दौरान कई चैरिटी में शामिल रहे हैं। उन्होंने बीइंग उनके साथ जो ह्यूमन नाम के एक उनके साथ जो एनजीओ शुरू किया है, जो ऑनलाइन और उनके साथ जो स्टोर में टी शर्ट और अन्य यानी कि उत्पाद बेचता है। साथ ही राशि का एक जो है हिस्सा वंचितों की सहायता के लिए एक योग्य का कारण के लिए जाना जाता है। बीइंग ह्यूमन फाउंडेशन एक यानी कि पंजीकृत उनके साथ जो है धर्मार्थ यानी कि ट्रस्ट है, जिसे सलमान खान ने उनके साथ जो है वंचितों की मदद के लिए स्थापित किया है। सलमान खान ने अपने शुरुआती दिनों में सलमान खान ने अपने समय के धन का उपयोग करने के फाउंडेशन की स्थापना की थी और उनके साथ जो है वित्त घोषणा किया गया था और फाउंडेशन के दो उनके साथ जो फोकस क्षेत्र है, साथ ही शिक्षा और उनके साथ जो है स्वास्थ्य देखभाल और उनके साथ जो है फाउंडेशन की पहुंच और कोष उनके साथ जो है कोष को बढ़ाने के लिए सलमान खान ने बीइंग ह्यूमन आर्ट उनके साथ जो है बीइंग ह्यूमन और साथ ही जो है परचेडाइज और बीइंग ह्यूमन गीतांजलि गोल्ड उनके साथ का इन जैसी पहली की उनके साथ जो है पहल की हुई है। 2011 में उन्होंने S K B H production Salman Khan की बीइंग ह्यूमन प्रोडक्शन नामक एक अपनी खुद की प्रोडक्शन कंपनी लॉन्च की। फिल्म निर्माण से जो कि पैसा मिलेगा उसी बीइंग ह्यूमन को दान कर दिया जाएगा और बैनर के तहत बनाई गई पहली फिल्म बच्चों की मनोरंजन थ्रिलर यानी पार्टी मूवी थी, जिसने सर्वश्रेष्ठ बच्चों की फिल्म सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा और बाल कलाकार पुरस्कार के लिए थ्री यानी कि राष्ट्रीय पुरस्कार जीते। जनवरी 2012 में सलमान खान ने अपने एनजीओ के माध्यम से उत्तर प्रदेश राज्य की लगभग जो है तिरसठ जेलों से लगभग जो है 400 कैदियों को रिहा करने के लिए 4 मिलियन खर्च किए। उनके साथ जो है भुगतान करने की पेशकश की और कैदियों ने अपनी शर्तें पूरी कर ली थी, लेकिन आर्थिक लेकिन उनके साथ जो है आर्थिक कारणों से अपने आरोपों के लिए कानूनी उनके पास जो है जुर्माना कानूनी जुर्माने का भुगतान करने में असमर्थ रहे थे। जुलाई 2015 में सलमान खान ने अपनी सबसे सफल फिल्म यानी कि बजरंगी भाईजान के मुनाफे को पूरे भारत के गरीब उनके साथ जो है किसानों को बीज जो है दान करने की पेशकश की। फिल्म के निर्माता सलमान खान और उनके साथ जो है रॉक लाइन वेंकटेश दोनों ने फिल्म दोनों ने मिलकर जो है अपनी फिल्म के साथ ही जो है मुनाफे को उन्हें जो है दान करने का फैसला किया और फिल्म के निर्देशक कबीर खान और सलमान खान की बहन जो है अलवीरा अग्निहोत्री ने उसी पर जो है चर्चा करने के लिए महाराष्ट्र के यानी कि राजस्व मंत्री उनके साथ जो है एक नाथ यानी कि खाड़से से मुलाकात की थी। फ्रेंड, इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं सलमान खान की फिल्म को ट्यूबलाइट मूवी को, जिसे 2017 के दौरान में Release किया गया था।
इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। फ्रेंड, वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। इसी तरह के वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर हमेशा देखने को मिलेगा। दोस्तों, मैं मूवी की रिव्यू करता हूँ एंड मूवी की बॉक्स ऑफिस एंड मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को बताता हूँ जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। सलमान खान पाकिस्तान के अपने वर्षीय यानी कि प्रशंसक अब्दुल अब्दुल बासित के मिले, जिन्हें जो है उनके जन्म के समय उनके बाद जो है गंभीर पी लिया था। उन्हें जो है क्रिंगल नज़र उनके साथ जो है सिंड्रोम होने का पता चला था और उन्हें जो है दिल्ली के अपोलो अस्पताल में भर्ती कराया गया था। साथ ही नौजवान उनके साथ जो है बजरंगी भाईजान स्टार खान के स्टार खान से मिलना भी चाहते थे उस वक्त। सलमान खान भारत के प्रधानमंत्री श्री मोदी द्वारा जो है यानी कि स्वच्छता और उनके साथ जो है स्वच्छ भारत अभियान के संदेश को बढ़ावा देने के लिए आमंत्रित यानी किए गए हैं। साथ ही नौ व्यक्तियों के साथ जो है एक थे। जब इसे जो है यानी कि 2 अक्टूबर 2014 को शुरू किया गया था तो 2016 में वह जो है यानी कि बृहन मुंबई नगर उनके साथ जो है निगम के लिए स्वच्छता और खुले में यानी कि शौच के अनुमूल के लिए अभियान चलाने के लिए सहमत हुए थे। मुंबई के पास एक छोटे से शहर उनके साथ जो है कर्जत की सड़कों को साफ करने के लिए उनके प्रयासों की प्रधानमंत्री ने एक यानी कि ट्वीट में सराहना की थी। साथ ही सलमान खान और उनके साथ जो है गैलेक्सी अपार्टमेंट में गैलेक्सी अपार्टमेंट में बांद्रा मुंबई से मरते बाम्बा मुंबई से रहते हैं और उनके साथ जो है पनवेल में उनका 150 एकड़ का यानी कि प्लॉट भी है, जिनमें से थ्री उनके बाद जो है यानी कि बंगले, एक उनके साथ जो है स्विमिंग एक एक स्विमिंग पूल है और एक जो है जिम खोला रखा है। सलमान खान एक उनके साथ जो है उसके साथ जो है समर्पित और प्रसिद्ध यानी कि बॉडी बिल्डर इंसान है। सलमान खान की कभी शादी नहीं हुई है। उनके रिश्ते मीडिया और उनके प्रशंसकों के लिए गहरी दिलचस्पी के रहे हैं। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने बॉलीवुड अभिनेत्री ऐश्वर्या राय को डेट करना शुरू किया था। 2001 में दोनों के अलग होने तक उनके रिश्ते को अक्सर जो है मीडिया में रिपोर्ट किया गया था। सलमान खान ने अभिनेत्री कैटरीना कैफ को डेट करना शुरू कर दिया था। वर्षों की उनके साथ जो है अटकलों के बाद जो है कैफ ने 2011 में एक साक्षात्कार में स्वीकार किया कि वह जो है कई वर्षों से सलमान खान के साथ जो है गंभीर रिश्ते में थी, लेकिन यह 2010 में समाप्त हो गया। संगीता साथ ही जो है बिजलानी ने और उनके साथ जो है सोमी अली भी सलमान खान के साथ जो है गंभीर संबंधों में रहे थे। 2012 से सलमान खान को जो है यानी कि रोमानिया अभिनेत्री मूलिया बंतूर के साथ जो है रिश्ते में देखा गया था। अगस्त 2011 में सलमान खान ने स्वीकार किया है कि वह जो है यानी कि ट्राइज बिलिंग उनके साथ जो है न्यूराजीलिया से पीड़ित है और एक यानी चेहरे की उनके साथ जो है तंत्रिका विकार जिसे जो है आमतौर पर आत्महत्या रोग के रूप में जाना जाता है। सलमान खान ने हिंदू और मुस्लिम दोनों के रूप में पहचान हासिल की है। यह टिप्पणी करते हुए कि मैं हिंदू और मैं मुस्लिम दोनों हूँ, मैं भारतीय एक भारतीय हूँ और उन्होंने समझाया मेरे पिता मुस्लिम है और मेरी माँ हिंदू है। फ्रेंड, इस video में हम रिव्यू कर रहे सलमान खान सर की रियल लाइफ को और इनसे जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। फ्रेंड, अगर आप सलमान खान सर के फ़ैन हैं, इनके फिल्मों को देखना पसंद करते हो तो इस video को आप लाइक कर सकते हो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हो। आप लोग को पता है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे आपको मूवी रिव्यू देखने को मिलता है एंड मूवी की budget and box office collection यहाँ पे बतलाया जाता है। अब सलमान खान ने 2004 में संयुक्त राज्य अमेरिका की पीपल उनके साथ जो है मैगजीन धारा दुनिया भर में सातवें सर्वश्रेष्ठ यानी कि सातवें सर्वश्रेष्ठ दिखने वाले व्यक्ति के रूप में स्थान हासिल किया था। 2008 में लंदन के मैडम उनके साथ तुषार संग्रहालय में उनकी उनकी उनके साथ जो है साजीव मोम की साजीव मोम की वह जो है प्रतिमा स्थापित की गई थी और इसी तरह 2012 में न्यूयॉर्क के मैडम तुसाद के साथ में इनको देखा गया था। 2012 में न्यूयॉर्क के मैडम तुसाद संग्रहालय में उनका एक और मोम का पुतला लगाया गया था। 2010 में पीपल मैगजीन भारत ने उन्हें जो है सेक्सीएस्ट मैन उनके उन्हें जो है यानी कि अलाइव घोषित किया गया था। 2011 से लेकर 2013 में उन्हें जो है क्रमशः दूसरे, पहले और तीसरे स्थान पर टाइम्स ऑफ इंडिया का सबसे वांछनीय व्यक्ति घोषित किया गया था। अगस्त 2013 में उन्हें भारत का सबसे अधिक खोजा जाने वाला सेलिब्रिटी ऑनलाइन घोषित किया गया था। सलमान खान 2014 के लिए फोर्ब्स इंडिया चार्ट में प्रसिद्ध और राष्ट्र दोनों के मामले में सबसे ऊपर है। फोर्ब्स 2015 की सूची में celebrity 100 the world the world's top उनके साथ जो है पेड एंटरटेनर्स 2015 के अनुसार सलमान खान 33.5 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ इकहत्तरवें रैंक में सर्वोच्च रैंक वाले भारतीय थे। साथ ही 33.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई के साथ जो है सलमान खान को फोर्ब्स की दुनिया में सबसे अधिक भुगतान पाने वाले अभिनेताओं की पहली उनके साथ जो है विश्व सूची में उनके साथ जो है सातवें स्थान पर थे, जिसने जो है उन्हें जॉनी डेप उनके साथ जो है ब्रैड पिट और साथ ही जो है लियोनार्डो उनके उन्हें जो है यानी कि डिकैप्रियो और इवेन the rock उनके साथ जो है जॉनसन जैसे हॉलीवुड अभिनेताओं से ऊपर इनको रखा गया था।
2015 में उन्हें भारत के सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति, सबसे व्यक्तित्वों की सूची में अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा से आगे रखा गया था। सितंबर 2015 में international business time business time से उन्हें जो है भारत में सबसे आकर्षक व्यक्ति घोषित किया था। वह भारत में एक ही वर्ष में 500 यानी कि 5 बिलियन से अधिक की कमाई किए थे, जिसे यूएसए में कन्वर्ट कर दे तो छियासठ मिलियन से अधिक का घरेलू संग्रह करने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए थे। सलमान खान को दूसरा 2015 का सबसे गूगल भारतीय और बॉलीवुड अभिनेताओं में पहला स्थान दिया गया था। अप्रैल 2016 को भारतीय उनके साथ जो ओलंपिक संघ में अभिनेता को 2016 की उनके साथ जो है ग्रीष्मकालीन लो उनके ग्रीष्मकालीन और साथ जो है ओलंपिक के लिए भारतीय ओलंपिक दल से उनके साथ जो है श्रद्धावना और राजदूत के रूप में जो है नियुक्त किया गया था और अगस्त 2017 में उन्हें दुनिया में नौवें सबसे अधिक भुगतान पाने वाले अभिनेता के रूप में पहचान पहचाना गया था और फोर्ब्स इंडिया के अनुसार भारत में सबसे अधिक भुगतान पाने वाले पहले अभिनेता बन गए थे। दोस्तों, इस वीडियो में हम रिव्यू करें ट्यूबलाइट मूवी को और इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हम बता रहे हैं जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। इस मूवी को 2017 में Release किया गया था। इस फिल्म का बजट था 100 करोड़ और इस फिल्म ने 211 करोड़ का इनकम किया है। इस फिल्म को डायरेक्ट किए थे कबीर खान सर ने और इस फिल्म की प्रोड्यूसर के बारे में हम बातें करें तो सलमान खान, कबीर खान एंड सलमा खान ने मिलकर इस फिल्म को प्रोड्यूस किया था। स्टार कास्ट के बारे में हम बातें करें तो सलमान खान, सोहेल खान, ओमपुरी एंड मतिंद्र टंगू एंड झूझू इसमें नजर आई थी। अब हम बात करेंगे सोहेल खान सर की रियल लाइफ के बारे में। फ्रेंड, आप लोग को पता है ये एक डायरेक्टर भी है और एक्टर भी है। इन्होंने अपने करियर में कितने फिल्मों में काम किया है इसके बारे में हम जानते हैं। यूँ तो सोहेल खान की रियल लाइफ उतनी ज़्यादा नहीं है। इन्होंने अपने रियल लाइफ में बहुत सारी कम फिल्मों में काम किया है, लेकिन ये एक डायरेक्टर है तो इनके बारे में हम जानेंगे और ये जो है अब तक के इन्होंने कितने फिल्मों को बनाया है इसके बारे में हम जानते हैं। उसके बाद इस मूवी को हम इंग्लिश में रिव्यू करेंगे। फ्रेंड, आप लोग को पता है मैं दोनों भाषाओं में अपने इस चैनल पे मूवी को रिव्यू करता हूँ, इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषा का उपयोग करता हूँ। अरबाज सोहेल खान का जन्म बॉम्बे वर्तमान मुंबई में हुआ था। पटकथा लेखक सलीम खान और उनकी पत्नी सुशीला चरक के घर हुआ था। वह अभिनेता सलमान खान और अरबाज खान के भाई है। उनका पैतृक परिवार मुस्लिम है और इंदौर मध्य प्रदेश में यानी कि बसा हुआ है, जबकि उनकी माँ एक महारा उनके माँ जो है एक यानी कि महाराष्ट्रियन है और उनकी सौतेली माँ सलीमा उनकी सौतेली माँ सलीम खान की दूसरी पत्नी अभिनेत्री हेलेन है। उनके बड़े भाई जो है सलमान खान और अरबाज खान है, जिन्होंने अभिनेत्री बीजे और होस्ट यानी कि मलाइका अरोड़ा से शादी की थी।
मलाइका अरोड़ा से शादी की थी। उनकी बहन अलवीरा खान के बॉलीवुड निर्देशक अतुल अग्निहोत्री से शादी की है और उनकी छोटी बहन अर्पिता खान ने उन्होंने उनके साथ जो है उल्लाल उल्लाल के साथ जो है उनकी फिल्म के लिए सहयोग किया था, जिसे जो है उन्होंने सुहेल खान प्रोडक्शन के साथ जो है बनाया था। अर्पिता ने फिल्म अभिनेता आयुष शर्मा से शादी की है। साथ ही सलमा साथ ही सोहेल खान के करियर के एक फिल्म निर्माता और निर्देशक के रूप में अपने करियर की शुरुआत की थी। उन्नीस सौ संतानवे की एक्शन थ्रिलर उनके साथ औजार के औजार मूवी से की थी, जिसमें जो है उनके भाई सलमान खान और संजय कपूर ने अभिनय किया था। इसके बाद उन्होंने अपने पहले के बैनर जी एस एंटरटेनमेंट के तहत जो है हिट फिल्म प्यार किया तो डरना किया उन्नीस सौ अंठानवे और कम यानी कि सफल हेलो ब्रदर मूवी उन्नीस सौ निन्यानवे में अपने दोनों भाइयों सलमान खान और अरबाज खान के निर्देशन में इन दोनों फिल्मों को इन्होंने बनाया था। अब 2000 अब 2002 में उन्होंने मैंने दिल तुझको दिया में अभिनय, लेखन और निर्माण निर्देशक और अभिनय भी की थी। अभिनय की शुरुआत की जिसने जो है बॉक्स ऑफिस पे औसत कारोबार किया था। फिर वह कुछ और फिल्मों में दिखाई दिए जिनमें से कोई भी अच्छी तरह से नहीं बिकी और उनकी पहली हिट फिल्म मैंने प्यार क्यों किया था, जिसे 2005 में बनाया था, जिसमें जो है उन्हें अपने भाई सलमान खान के साथ सह अभिनय किया था। उन्होंने मल्टी स्टारर फाइट क्लब और मेवर्स में ओनली में जो है कहानी लिखी थी और निर्मित और अभिनय किया था, जिसमें जो है फिर से बॉक्स ऑफिस पे अच्छा प्रदर्शन नहीं किया था। 2006 में देरी से रिलीज होने के कारण उनके साथ जो है बॉक्सिंग ड्रामा आर एन, जिसके लिए जो है उनके प्रदर्शन की सराहना की गई थी, अच्छा प्रदर्शन करने में विफल रही थी। 2007 में उन्होंने एक और हिट फिल्म यानी कि पार्टनर का निर्माण किया था, जिसमें उनके भाई सलमान खान और गोविंदा ने मुख्य भूमिकाएं निभाई थी। साथ ही जो है लारा दत्ता और कैटरीना कैफ ने क्रमशः उनके प्रेम रुचियों की प्रेम प्रेम रुचियों की भूमिका निभाई थी। दोस्तों इस वीडियो में हम बातें करें सोहेल खान के रियल लाइफ के बारे में। ये एक प्रोड्यूसर, डायरेक्टर एंड पटकथा लेखक है। दोस्तों इन्होंने फिल्मों में अभिनय किया लेकिन फिल्में ज़्यादा हिट नहीं हुई और पहले तो ये राइटर एंड डायरेक्टर थे, अब जो है अभिनय भी करना इन्होंने 2002 के बाद स्टार्ट कर दिया। और सलमान खान की औजार फिल्म प्यार किया तो डरना किया एंड हेलो ब्रदर, इन तीनों फिल्मों को इन्होंने ही बनाया है। दोस्तों इस वीडियो में हम ट्यूबलाइट मूवी को रिव्यू कर रहे हैं जिसे 2017 में रिलीज किया गया था। सोहेल खान ने भारत दुनिया भर में जो है विभिन्न भारतीय फिल्म सितारों की विशेषता वाले लाइट स्टेज शो का निर्माण किया है। उनकी कंपनी ने संगीत वीडियो भी बनाए हैं और यहाँ तक कि टेलीविज़न में भी कदम रखा है। चेहरे पे चेहरा जिसे जो है ऋषि बोहरा ने निर्देशित किया था और 2008 में वह हेलो एंड उनके साथ हीरोज में दिखाई दिए थे। दो में उन्होंने किसान में भाई अरबाज के साथ साथ अभिनय किया था और मैं और उनके साथ जो है मिसेस खन्ना और do night यानी कि डिस्टॉर्च में अभिनय किया था। 2010 में उन्होंने भाई सलमान खान के साथ जो है वीर में अभिनय किया था, जो 22 जनवरी 2010 को रिलीज हुई थी। उन्होंने फिल्म जय हो के साथ जो है निर्देशन में वापसी की, जिसमें जो है सलमान खान मुख्य भूमिका में थे, जो जनवरी 2014 में मिश्रित समीक्षाओं के लिए रिलीज हुई थी। 2016 में उन्होंने फिक्री अली का निर्देशन किया था, जिसमें जो है नवाजुद्दीन सिद्दीकी मुख्य भूमिकाओं में नजर आए थे। उनके साथ भाई अरबाज खान सहायक भूमिकाओं में थे। 2017 में उन्होंने सात आ, सात साल बाद जो है भाई सलमान खान के साथ इन्होंने फिर से काम किया था। सोहेल खान ने एक बार फिर सलमान खान के साथ फिर से यानी ट्यूबलाइट में अभिनय करने के लिए अभिनय के वापसी की थी। 2020 में उन्होंने साथ जो है लंग प्री लंग जो है प्रीमियर लीग टीम कैडी यानी कि टस्कर्स के लिए उनके साथ फ्रेंच चाइनीज खरीदी थी। साथ ही निजी जीवन संपादित करें। सलमान खान की शादी एक पंजाबी सोहेल खान की शादी एक पंजाबी की हिंदू सीमा यानी कि सचदेव से हुई है। इस यानी कि प्रकार निकाह के पहले आर्य समाज की शादी हुई थी। उनके दो बेटे हैं, निर्माण उनके साथ जो है योहन, जिन्हें जो है कभी कभी जो है सलमान खान के नाम से भी जाना जाता है। जन्म जन्म जून 2011। हालांकि दोनों अब यानी कि अलग रह रहे हैं। फ्रेंड, इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं tubelight मूवी को। इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हमने इस वीडियो में बताया है जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। कबीर खान ने इस फिल्म को डायरेक्ट किए हैं और इस फिल्म की कहानी इन्होंने ही लिखा हुआ है। साथ ही इस मूवी की प्रोड्यूसर है सलमान खान, कबीर खान एंड सलमा खान। दोस्तों, इस वीडियो में हम हमने इस मूवी को फुल रिव्यू किया है। इस मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट को हमने बताया है जो आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। फ्रेंड, आप लोग को पता है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे आपको मूवी रिव्यू देखने को मिलता है, मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बतलाया जाता है। मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पे किसी भी मूवी को अपलोड नहीं कर सकता, ये मैंने आप लोगों को कई सारे वीडियो में बतला रखा है। दोस्तों, ये वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। फ्रेंड, मैंने अपने इस चैनल पे कई सारे मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को बताया है। जो भी मूवी रिव्यू रिलीज होती है उसकी budget and box office collection को यहाँ पे मैं आप लोगों को बतलाता हूँ। दोस्तों, I hope कि आज का ये वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज के वीडियो में यहीं पे ख़त्म करता हूँ, तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए till and see you soon.